जो भी बच्चे जुड़े हैं, very good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी का हाल काफी अच्छा होगा एंड आप लोग कंटिन्यू प्रिपरेशन कर रहे होंगे, अपने ड्रीम को, अपने सपना को अचीव करने के लिए मेहनत कर रहे होंगे, right. So all dear student, welcome back once again to a very important and exciting and thrill another very important session of thermodynamics, जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं सेकंड लॉ के अंदर। सेकंड लॉ में हम लोग बात करें फिलहाल आज हम लोग बात करेंगे क्लॉसियस इनइक्वालिटी के बारे में, है ना, Clausius inequality for reversible and irreversible, और साथ ही साथ एंट्रोपी के बारे में और डिस्कस करेंगे। इससे प्रीवियस लेक्चर में भी मैंने आप लोग को क्लॉसियस इनइक्वालिटी, रिवर्सिबल और इनरिवर्सिबल साइकिल के बारे में बताया था, प्रोसेस के बारे में बताया था, एंट्रोपी में बताया था, एंट्रोपी में बताया था आप लोग को किसके बारे में, साइकिल के बारे में बताया था, राइट। तो काफी चीजों के बारे में हम लोग समझे थे, बट कुछ नेटवर्क इश्यू की वजह से आप लोग को कनेक्टिविटी में लूज आता होगा, यानी कि कभी-कभी आपका ब्लैक स्क्रीन हो जा रहा था, तो कभी मेरा आवाज फ्रीज हो रहा था, तो चीजें समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूं आप लोग को, है ना। लेकिन कुछ चीजें मैं क्या करूंगा, जो चीजें नहीं भी समझ आया तो मैं आपको एक रिवीजन करवा देता हूं, ताकि आप लोग को चीजें, जो भी चीजें आप मिस किए होंगे ना उस क्लास में, उस चीजों को आप रिवाइज कर लो। और क्लास के बाद मैं एक बार पूछूंगा फिर से वही बात कि भाई आप लोग को समझ में आया कि नहीं। अगर कहीं कहीं लगेगा सर यहाँ यहाँ मुझे प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो चीज को मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। सारे बच्चों को, सारे बच्चों को लेके चलेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या पढ़ने वाले हैं, यानी पढ़े थे उसका रिवीजन क्या करने वाले हैं, क्लॉसियस इनइक्वालिटी फॉर रिवर्सिबल और इनरिवर्सिबल प्रोसेस। क्लॉसियस इनइक्वालिटी क्या बोलता है, ये सिंपल ये बोलता है कि अगर आपके पास कोई मशीन है और हीट का ट्रांसफर हो रहा है, तो हीट का ट्रांसफर कब होगा, when there is temperature difference. जब तक मेरा टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होगा तब तक मेरा हीट फ्लो नहीं करेगा, because heat जो होता है वो एक एनर्जी होता है। हीट क्या होता है, heat is a form of energy, energy. और ये एनर्जी कब मेरा फ्लो करता है, when there is a temperature difference. तो जब तक मेरा टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होगा तब तक मेरा हीट फ्लो नहीं करेगा। अब क्या क्लॉसियस इनइक्वालिटी मेरा यही कैलकुलेट करता है कि हीट कितना ट्रांसफर हुआ है और किस टेम्परेचर पे, है ना, कहीं पे कहीं से आ रहा है हीट या कहीं जा रहा है, तो आ रहा तो किस टेम्परेचर में आ रहा है और कहीं जा रहा है तो किस टेम्परेचर में जा रहा है, और इसका समअप यानी टोटल जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं वही मेरा बताता है क्लॉसियस इनइक्वालिटी। अब ये हम लोग दो बेसिस में जज किए थे कि अगर मेरा साइकिल, पहली बात साइकिल का बात किए थे, साइकिल क्या होता है सर, साइकिल वो चीज होता है जहां से स्टार्ट मैंने करा था वहीं फिर से रिटर्न आ जाते हैं, उसको हम लोग साइकिल कहते हैं। जो भी इंजन होता है, इंजन सब साइकिल क्यों होता है पता है, क्योंकि ये कहानी बार बार अपने आप को रिपीट करता है। साइकिल क्या होता है, जो अपने आप को रिपीट करता है। जैसे फील्ड में चक्कर लगाना, साइकिल क्यों कहते हैं, आपने अगर यहां से स्टार्ट करा तो यहां तक आए फिर रिपीट करो, अपने आप को रिपीट करते रिपीट कर रहे हो, है ना। साइकिल का पहिया, बाइक का पहिया, ये सब अपने आप को रिपीट करता है।
समझ गए? समझ गए? रिपीट जो अपने आप को करता है ना, इटसेल्फ जो अपने आप को रिपीट करता है उसको साइकिल कहा जाता है। तो इंजन भी अपने आप को रिपीट करता है। आप बोलेंगे सर कैसे? आप मान लो कोई भी एक बाइक ही ले लो घर का, बाइक में आपने पेट्रोल डाला, पेट्रोल को वो एक बार भी नहीं होता कि एक पेट्रोल आपका तुरंत लिया, चार लीटर माने पेट्रोल डाला तो चार लीटर तुरंत ही जल गया, नहीं ऐसा नहीं होता। वो आपका एयर एंड फ्यूल के रेशियो होता है। अगर मैं पेट्रोल इंजन का बात करता हूँ, डीजल इंजन नहीं, पेट्रोल इंजन जो आपका बाइक रहता है जो पेट्रोल से चलता है उसको हम लोग बोलते हैं ऑटो साइकिल से वो चलता है। साइकिल जिस साइकिल से चलता है उसको कहते हैं, या इंजन जिसको बोलेंगे उसको ऑटो इंजन या ऑटो साइकिल कहते हैं, है ना, क्योंकि इंजन बेसिकली साइकिल में ही चलता है, अलग अलग प्रोसेस मिलके, तो अलग अलग प्रोसेस मिलके साइकिल बनता है और उसी साइकिल को इंजन कहते हैं। तो ऑटो इंजन से चलता है। तो ऑटो इंजन में क्या होता है डियर, एयर और फ्यूल दोनों आता है कहाँ, सिलेंडर के अंदर, सिलेंडर पिस्टन के अंदर। ये रहा मेरा सिलेंडर पिस्टन, जहां पे मेरा पिस्टन लगा रहता है, कनेक्टिंग रॉड रहता है, और ऊपर में दो वाल्व रहता है, एक इनलेट वाल्व रहता है। इस इनलेट वाल्व मेरा खुलता है और खुलने के बाद यहाँ से क्या होता है, एयर और पेट्रोल आ जाता है। एयर पेट्रोल आया, अब ये एयर पेट्रोल आया, फिर यहाँ पे होता है सक्शन। ये हुआ पहला जो फेज होता है उसको सक, सक माने खींचा जाता है, एयर पेट्रोल खींचा, फिर इसको दबाता है तो उसको बोलते हैं कंप्रेशन। कंप्रेशन क्यों करते हैं, इसके टेम्परेचर और प्रेशर को हाई करने के लिए, ताकि जब मेरा स्पार्क प्लग चिंगारी लगे तो आग लगे। इसके बारे में यहाँ पे बीच में लगा था स्पार्क प्लग, जब आप सेल्फ दबाते हो तो स्पार्क प्लग वहां जाता है, जलता है और हमारा एयर और पेट्रोल जल जाता है, राख, राख, राख मतलब जलने लगता है। जलने की वजह से हीट जनरेट होता है और यही हीट मुझे चाहिए था। अब ये हीट जो जनरेट हुआ ये अपने साथ एनर्जी भी ज्यादा प्रोड्यूस करेगा, ऑब्वियसली बात है, heat is a form of energy, तो एनर्जी प्रोड्यूस किया। ये पिस्टन को धक्का देता है और ये पिस्टन फिर नीचे जाता है, इसी को कहते हैं पावर स्ट्रोक या एक्सपेंशन स्ट्रोक। सबसे पहले हुआ सक्शन, फिर कंप्रेशन, फिर एग्जॉस्ट, सॉरी उसके बाद एक्सपेंशन, जिसको पावर भी कहते हैं। एक्सपेंशन हुआ यानी पिस्टन फिर नीचे आ जाता है, और लास्ट में जो बचा कुचा धुआं है, हॉट गैसेस है, वो साइलेंस के थ्रू बाहर जाता है। इसीलिए यहाँ पे दो वाल्व, दो वाल्व लगा रहता है, एक होता है इनलेट वाल्व और एक होता है एग्जॉस्ट वाल्व। तो बाद में यहाँ पे और एक वाल्व इधर लगा रहता है, ये वाल्व खुलता है, यहाँ से हॉट गैस बाहर चल जाता है। अब ये जब कहानी खत्म हो गया ना, फिर से ये एयर फ्यूल को लेता है। अब डिपेंड करता है कितना स्पीड से चला रहे हो, आपका लोड ज्यादा है या कम है, स्पीड कम है या ज्यादा है, है ना, ये सब पे डिपेंड करता है कि एयर और पेट्रोल का मिक्सचर कितना रहा है। ये इस तरह से इंजन को बनाया जाता है, जैसे आप हाई स्पीड चला रहे हो तो एयर और पेट्रोल का रेशियो ज्यादा लेता है। अब इसमें भी डिपेंड करता है कि आपका किस तरह का बाइक है। जैसे अगर आप बाइक वगैरह है तो हाई स्पीड के इस केस में ये कम से कम मेरा एयर फ्यूल को लेता है। लेकिन यही चीज अगर कोई मेरा ऐसा है जैसे ट्रक हो गया, उस सब में ज्यादा लेता है सबके लिए, क्योंकि ये आइडियल जो बनाया जाता है ना टू स्ट्रोक, हल्का बाइक वगैरह या कार वगैरह बनाया जाता है, ये बनाया जाता है लो लोड के लिए और हाई स्पीड के लिए। समझ गए? जैसे आपका बाइक है, मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं कि बाइक में अगर आपको माइलेज ज्यादा चाहिए, इफिशियंसी ज्यादा मांगता है, तो आपको लोड को कम लेना पड़ेगा। लोड कम से कम रखो, स्पीड को मेंटेन ठीक ठाक करो, बहुत स्पीड नहीं लेकिन हाई स्पीड, मतलब जितना नॉर्मल होता है उससे अगर अच्छा चलाओगे ना तो माइलेज अच्छा देगा। लेकिन यही चीज जैसे आपका हो गया ट्रैक्टर हो गया, बस हो गया, इन सभी चीज को अगर आप चला रहे हो तो उस केस में, जैसे अगर मैं बस का बात करूं, उस केस में आप लोड जो होता है वो लोड ज्यादा के लिए बनाया ही गया है, लेकिन स्पीड कम के लिए बनाया गया है। अगर ट्रैक्टर को कोई हाई स्पीड में चलाए ना तो फिर इसका माइलेज घटता है, एफिशिएंसी घटता है। लेकिन सर क्या इसी में डिपेंड करता था, मैं स्पीड चलाता हूं तो मेरा पेट्रोल कम जाएगा? नहीं, ऐसा भी बात नहीं है, कई सारा और भी चीजों पे डिपेंड करता है, जैसे एयर फ्यूल रेशियो हो गया, है ना। इसके अलावा आपका हो गया जिसको कहते हैं ऑक्टेन नंबर और cetane number. Octane number basically होता है कि पेट्रोल का क्वालिटी कैसा है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आईसी इंजन में, इंटरनल कंबशन इंजन में, तब डिस्कस करेंगे, तब और मजा आएगा। उससे आप लोग को ना अपने लाइफ में कई सारे ऐसा चीजें सीखोगे, क्योंकि आज के टाइम पे ऐसा कोई भी नहीं है स्टूडेंट या कोई भी इंसान नहीं है जो बाइक का या कार्स का यूज नहीं करता होगा। आगे चलकर आप बाइक लोगे, कार लोगे, एक से एक लोगे, तो जब वो चीज ले लोगे या बाइक ले लोगे तो डेली बेसिस में जो बच, पैसा बचता है ना, हर कोई पैसा बचाना चाहता है, है ना। कितनों आप खर्चा करते हो लाखों में, लेकिन जब द-, 5 रुपया, 10 रुपया, 100 रुपया बचाते हो तो अच्छा लगता है। और इंजन को बहुत कोई प्यार करता है अपने कार को, तो ये सभी उस क्लास में आप सीखोगे जो आपके लाइफ में बहुत काम आएगा। खैर फिलहाल बाद में क्या कर रहा हूँ, साइकिल किसको कहते हैं, मतलब एयर फ्यूल आया, वो जला, जल के राख हुआ, फिर से एयर फ्यूल लिया, फिर वो चला, वो साइकिल चलते रहता है, इसलिए साइकिल कहते हैं। All engine are behave like a cycle. Power plant में ही देख लो, है ना, पावर प्लांट में जैसे बॉयलर लगा रहता है, इधर से आपका पानी गया, इधर से हम लोग हीट प्रोवाइड किए, इसके बाद इधर से बाहर निकला तो स्टीम मेरा निकल गया भाप बन के। अब स्टीम को टरबाइन में डाले, टरबाइन में डालने के बाद यहाँ से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी वगैरह बनाए, फिर ये स्टीम जो है ना फिर कंडेंसेट करते हैं इसको, है ना, कम लगा के इसको फिर से वाटर बनाते हैं, इस वाटर को फिर से डालते हैं और ये साइकिल चलते रहता है। तो इट्स लाइक अ साइकिल। तो ये सभी का सभी साइकिल होता है। ये चीज आप लोगों को समझ गए होंगे, इसलिए मैं यहाँ क्यों लिखा हूँ साइकिल। अच्छा, तो क्लोसेस इनिटली क्या बताता है कि सर हीट, हीट मेरा कितना ट्रांसफर हो रहा है किस टेम्परेचर लिमिट से, राइट, कहां से आ रहा कहां तक जा रहा है, ये सब कहानी। और हम लोग साइकिल में भी सबसे पहले बात किए थे रिवर्सिबल के बारे में। सर अब रिवर्सिबल साइकिल क्या होता है? तो सर आपने कहा था कि रिवर्सिबल साइकिल मतलब क्या होता है, जो रिवर्स करे, साइकिल है यानी रिवर्सिबल, फिर से घूम के आ जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। दूसरा कहानी, ये मेरा किसी तरह का कोई सराउंडिंग में इफेक्ट छोड़ेगा ही नहीं, कोई सराउंडिंग में इफेक्ट छोड़ेगा ही नहीं। जैसे आप अगर घूम के गए, आप बोलेंगे सर मैं अपना घर से निकला और घर के निकल के मार्केट गया और मार्केट से घर के घूम आ गया, तो सर मेरा साइकिलिक हो गया। लेकिन आपने जाते वक्त मान लो बाइक से गया, आपने तेल खर्च करा, फ्यूल आपने वेस्ट करा और वर्क डन लिया है, वर्क डन आपको मिला है, है ना, वर्क डन आपने लिया है और हीट का वेस्ट करा है, तो जब आप फिर से रिटर्न होगे फिर वर्क डन करना पड़ेगा, फिर भी हीट को लॉस करोगे। मैं तभी बोलूंगा रिवर्सिबल साइकिल जब जाते वक्त जो भी आपने हीट को वेस्ट करा, मान लो पेट्रोल आपने खपत हुआ है, जैसे आपका 1 लीटर पेट्रोल खपत हुआ कहीं आपका कुछ 50-60 किलोमीटर जाने में, जब रिटर्न आ रहे हो तो मैं बोलूंगा ना वो जो 1 लीटर आपने खपत करा ना वो फिर से आपका पेट्रोल टैंक में आ जाना चाहिए। क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है, वो आएगा ही नहीं। और इंजन जो खराब हुआ, जो गर्म हुआ, वो फिर से रिटर्न इम्पॉसिबल है। फिर मैं बोलूंगा टाइम, अगर आप 6 बजे निकले 7 बजे तक गए, 8 बजे तक रिटर्न आए, तो मैं बोलूंगा नहीं 6 बजे ही बजना चाहिए, आप 6 से 7 जाओ और 7 से फिर 6 आ जाओ, तो आप बोलेंगे सर पूरा दुनिया को ही बदलना पड़ेगा। आपका एज भी रिवर्सिबल नहीं है, इनरिवर्सिबल है। आप वहां से गए तो आपका कुछ ना कुछ एज घटा, आपके लाइफ का एक घंटा घटा, आप एक घंटा आप जल्दी डेथ होगा आपका, समझ गए मेरी बात नहीं? तो इनरिवर्सिबल जो होता है पूरा का पूरा हर एक चीज दुनिया का प्रोसेस होता है, हर एक चीज इनरिवर्सिबल, रिवर्सिबल कुछ, कुछ भी दुनिया में नहीं होता। लेकिन ये एक आइडियल कंडीशन, एक थियोरेटिकल कंडीशन लेके चला जाता है कि अगर लॉसेस ना हो, अगर कुछ ना हो तो कितना मेरा एफिशिएंट दे पाएगा। ये क्यों करते हैं हम लोग? इसलिए करते हैं ताकि इसके कंपेयर में कोई भी रियल इंजन जो बनाया जाता है हम लोग देखते हैं कि अच्छा उसके कितना पास है, क्योंकि वो रिवर्सिबल कंडीशन है भाई, उससे ज्यादा कोई नहीं होता है। हम लोग एक लेके चलते हैं ना, ये होता है ना कि मेरा बच्चा को क्या चाहिए, कब वो खुशी मिलता है, या उसको क्या सेटिस्फेक्शन, किस चीज से सेटिस्फाई होता है। से आपका ओ एम कि मैं पहले ये बनूंगा फिर वो बनूंगा, फिर मुझे, मेरा टारगेट है सर अमेरिका जाना, मेरा टारगेट सर आईएएस बनना, मेरा टारगेट सर ये, तो उस टारगेट की कितना पास हो तो लगता है चलो यार ठीक ठाक ही। तो किसी का होता है, किसी का ग्रुप डी टारगेट रहता है कई सारे स्टूडेंट का, बिल्कुल होता है, वो भी अच्छी बात है। कोई एमटीएस को ही टारगेट करता है, किसी का बच्चा टारगेट रहता है मैं जो भी नहीं करूंगा, है ना, सबका अपना अपना, किसी को एक्टर बनना, किसी को कुछ बनना, इस तरह का एक्टर बनना, इस लेवल का बनना है, तो वो चीज वो उसके कितना करीब है। तो रिवर्सिबल से मैक्सिमम इफिशियंसी मिलता है। और एज ए इंजीनियर हम लोग को ज्यादा जितना ज्यादा इंजन को एफिशिएंट बनाएंगे, इंजन एफिशिएंट मतलब जितना ज्यादा वर्क आउटपुट करेगा, जितना ज्यादा ज्यादा माइलेज देगा। कहने का मतलब सिंपल है कि एक लीटर में हजार लीटर चल जाए, ऐसा हो जाए तो और मजा आ जाएगा हम लोग को, है ना, और मजा आ जाएगा। एक लीटर डाले सर और एक महीना तक चल ही रहा बाइक, तब तो मजा आ जाए। ये टारगेट रखते हैं। इसीलिए हम लोग रिवर्सिबल के बेसिस पे जज करते हैं कि एक्चुअल जो है वो कितना इससे पास है, जितना ये पास है वो अच्छा इंजन है, जितना पीछे जा रहा है यानी उसका इंजन एफिशिएंसी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो, उतना नहीं दे पा रहा। समझ गए मेरी बात? चलिए, तो यहाँ पे जब मैं रिवर्सिबल का केस लिया हूं तो रिवर्सिबल के केस में क्या देखता हूं कि भाई कितना हीट यहाँ जा रहा है। पहला नंबर में ये ले रहा क्यू वन हीट ले रहा टी वन से, तो क्यू वन हीट लिया टी वन से, प्लस क्यू टू गया कहां पे टी टू में, तो Q two upon T two. लेकिन मैंने आपको कहा था heat added to the system is positive और heat rejected to the system is negative, तो इसको पॉजिटिव ले लिए, इसको नेगेटिव ले लिए, इसको पॉजिटिव और इसको नेगेटिव ले लिए। अच्छा, इसके अलावा हम लोग इससे पहले, इसके पह-, पहले हम लोग पढ़ चुके हैं क्या कि रिवर्सिबल के केस में जो मेरा Q one upon T one होता है, ऐसे हम लोग देखते हैं Q one upon T one equal to Q two upon T two, ये देख, या फिर ये भी सकते हो कि Q one upon Q two equal to T one upon T two. मतलब कि अगर कोई साइकिल मेरा रिवर्सिबल रहेगा, या फिर इसको हम लोग कार्नोट भी बोलते थे, कोई अगर कार्नोट रहेगा, आइडियल रहेगा या रिवर्सिबल रहेगा, तो उसको हम लोग हीट को रिप्लेस कर देते थे टेम्परेचर से। तो सेम चीज यहां लगाए कि Q one upon T, T, Q one बटा T Q two equal to T one बटा टी टू, और देखो यहाँ पे है ही है क्यू टू और टी टू, तो क्या हम लोग क्यू टू और टी टू को, क्यू टू और टी टू को क्या कर सकते हैं? देखो यहाँ पे Q one upon T one equal to कर दिए Q two upon T two, क्या कर दिए कि क्यू टू बटा टी टू जो था ना उसको बराबर कर दिए Q one upon T one का। तो क्या इसके जगह में मैं लिख सकता हूँ Q one upon T one, पहले भी Q one upon T one था, तो पहले भी Q one upon T one है, इसके भी जगह में हम लोग क्या कर दिए Q one upon T one रख दिए। तो Q one by T one minus Q one by T one cut के आ गया जीरो। तो समझ ही आया कि इन केस ऑफ क्लॉसियस इनइक्वलिटी अगर मैं रिवर्सिबल साइकिल के लिए निकालूं तो ये आ जाता जीरो। इसका मतलब क्या कि सर रिवर्सिबल मतलब क्या होता है, रिटर्न तो आया और जो भी हीट लिया था या एट पर्टिकुलर टेम्परेचर और जो हीट रिजेक्ट किया था पर्टिकुलर टेम्परेचर, ये दोनों का वैल्यू बिल्कुल सेम था, ये दोनों का वैल्यू सेम था, तभी तो जीरो हो गया। अगर इसका वैल्यू 10 था तो इसका भी वैल्यू 10 था, इसलिए 10 माने 10 की जीरो आ गया। समझ गए, बिल्कुल रिवर्सिबल कंडीशन को फॉलो किया, सिर्फ रिवर्स ही नहीं हुआ, ये अपना जो हीट ले किया था जो कि पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये चीज हुआ इसलिए जीरो हुआ। तो समझने वाली बात है कि रिवर्सिबल में क्यों जीरो हुआ। कभी आप भूल जाओगे ना तो दिमाग लगाना, सर रिवर्स हो रहा है तो जितना हीट लिया एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में उतना ही हीट मेरा खर्च किया होगा, मतलब ये हीट मान लो 10 किलो जूल का हीट लिया सिस्टम से तो 10 किलो जूल का ये रिजेक्ट भी करेगा, तब रिवर्सिबल होगा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर, इसीलिए दोनों का वैल्यू सेम आया और माइनस किया तो नेगेटिव आ गया, राइट। ये हो गया पहला केस। सेकंड केस का बात करते हैं। अब बात करेंगे सर दुनिया में in real life, real life में, रियल लाइफ में जितने भी इंजन या चीजें, कोई भी प्रोसेस दुनिया का देख लो ना, खाना बनाना से लेकर आपका बात, मेरा जो बात है, मैं को कोई चीज अगर बोल दिया वो चीज को मैं रिटर्न ले सकता हूँ? कभी नहीं। मैं बोल सकता हूँ कि I am sorry, मैंने गलती से बोल दिया, कुछ भी चीज है वो मैं रिटर्न नहीं ले सकता हूँ। एक जो एक सेकंड बीत गया सो बीत गया, बीत गई सो बात गई कहा जाता है ना, क्योंकि बीत गई बात गई क्यों कहा जाता है कि जो बीत गया उसको आप ला नहीं सकते हो, जो टाइम गया सो गया, वो आ नहीं सकता। ये कोई मूवी नहीं है कि हम लोग फॉरवर्ड और बैकवर्ड कर सकते हैं ना, रिवर्स करने का कोई यहाँ पे नहीं है रियल लाइफ में, जो गया सो गया। तो इनरिवर्सिबल के केस में क्या होगा सर, तो मैं क्या करा था, दो तरह इंजन लिया था, एक मैंने रिवर्सिबल इंजन लिया, एक मैंने दूसरा रिवर्स, इनरिवर्सिबल इंजन लिया। सेकंड वाला मैंने क्या, इनरिवर्सिबल। जो अच्छा इनरिवर्सिबल मतलब क्या था सर, इनरिवर्सिबिलिटी जिसमें लॉसेस ज्यादा होगा, यानी यहाँ जो Q2 होगा ना, ये बेसिकली हीट रिजेक्शन है, क्योंकि ये Q1 क्या हीट एडिशन किए है सिस्टम में, ये मेरा कुछ वर्क डन किया और कुछ हीट रिजेक्ट किया है, तो Q2 heat rejection है। और यहाँ पे मेरा Q2 heat ये भी रिजेक्ट है, लेकिन कौन सा, रिवर्सिबल का। और रिवर्सिबल के केस में आपको पता वर्क डन ज्यादा होगा। जैसे कि अगर मैं ऐसे समझाऊं कि अगर यहाँ 10 दिए होंगे किलो जूल, तो ये मेरा अगर का, काम किया होगा 8 किलो जूल का काम किया होगा, 2 का रिजेक्ट किया होगा, तो ये तो इनरिवर्सिबल है, ये कम काम कर पाएगा। यही 10 किलो जूल देंगे तो मान लो 6 का करेगा, 4 का ये रिजेक्ट करेगा, देखो ये 4, यानी क्या समझे कि Q2 जो इनरिवर्सिबल के केस में वो बड़ा हमेशा होगा, तो Q2 irreversible हमेशा बड़ा होगा, ये मैंने कहा था। अच्छा, on the basis of that अगर मैं क्लोसेस्ट इनइक्वालिटी को लगाता हूं तो क्या करता हूं भाई, Q1 बटा T1 equal to Q2 बटा T2, और वही चूंकि Q2 मेरा रिजेक्ट हो रहा तो माइनस ले लिए, माइनस ले लिए। अब फिर से एक तो मेरा है रिवर्सिबल, तो इस केस में हम लोग क्लोसेस्ट इनइक्वालिटी लगा सकते हैं, कौन सा, कि भाई Q1 बटा T1 equal to Q2 बटा, Q2 बटा T2 लगा सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल सर, हम लोग इसको तो लगा ही सकते हैं पहला के लिए। पहला के लिए क्यों? क्योंकि पहला रिवर्सिबल था, क्योंकि ये जो हम लोग लिखते हैं ना, ये, ये केवल और केवल किसके लिए लिखते हैं, रिवर्सिबल के लिए ही लिखते हैं। एक इंजन को रिवर्सिबल माने थे, तो बोलो सेम चीज हम लोग क्या करें, वही चीज यहाँ कर दिए। तो ये सेम चीज को यहाँ लिख के फिर यहाँ देखो फॉर रिवर्सिबल के लिए Q1 बटा T1 equal to Q2 बटा T2 होगा, यहाँ पे ध्यान देना ये T2 होगा, T2। तो जहां पे मेरा Q2 बटा T2 है ना, Q1 बटा T1 है, इसके जगह में हम लोग Q2 बटा T2 भी रख सकते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या करा हूं मैं, ये लिखा हूं पूरा, और इसके बाद यहाँ पे मेरा Q2 बटा T2 है ना, यहाँ देखो यहाँ पे Q2 बटा T2 आ गया, समझ गए मैंने क्या करा, फिर से ध्यान दो, जहां पे मेरा Q1 बटा T1 है तो उसके जगह मैंने Q2 बटा T2 रख दिया, क्योंकि Q1 बटा T1 equal to Q2 बटा T2। देखो यहाँ Q1 बटा T1 equal to Q2 बटा T2, और इसके बाद मेरा Q2 बटा T2 था लेकिन इरिवर्सिबल के केस में। अब जब इसको एलसीएम अगर ले लिया गया तो T2 T2 नीचे है, बेस में T2 रह गया और ऊपर में Q2 minus Q2 irreversible आया। और आपको पहले से ही पता है कि Q2 irreversible हमेशा बड़ा रहेगा, तो ये अगर कुछ भी लेते हैं वैल्यू, इसको अगर मैं 100 लेता हूं तो पक्का इससे ही बड़ा ही होगा, जैसे 110, 101, लेकिन बड़ा तो हुआ ना, तो 100 में अगर 101 घटेगा तो क्या आएगा, माइनस वैल्यू। और नीचे वाला तो ऑलवेज आपका क्या रहता है, केल्विन, एब्सोल्यूट टेम्परेचर पॉजिटिव। तो ये अगर ऊपर में रहा मान लो माइनस वन आया और नीचे में कुछ भी रहा 4 5 8 10 कुछ भी रहेगा, है ना, तो ये तो माइनस ही वैल्यू देगा। It means always मेरा जीरो से प्लस देगा, यानी कि अगर मैं बोलूंगा डेल क्यू बाई टी तो वो हमेशा जीरो से छोटा। अब इससे आपको क्या समझे, जैसे यहां से हम लोग समझे थे कि रिवर्सिबल के केस में सर जो हीट आया, जितना हीट लिया होगा उतना रिजेक्ट करेगा तब जाकर रिवर्सिबल कहलाएगा। क्योंकि इनरिवर्सिबल है तो जितना भी हीट वो देगा, है ना, उससे ये मेरा उतना बराबर ही नहीं कर पाएगा, उससे कम ही रिजेक्ट करेगा, क्योंकि वर्क डन भी तो करेगा। ये 10 लिया है तो 10 लेगा तो ये 10 कभी भी रिजेक्ट नहीं कर पाएगा, ये ये प्रूव कर रहा है, क्योंकि ये 10 दो लिया है, कुछ वर्क डन करेगा तब तो रिजेक्ट करेगा, ये कुछ तो कम ही करेगा, इसलिए तो 10 में मतलब ये हमेशा करेंगे तो नेगेटिव आएगा, कोई ऊपर हम लोग वही हीट रिजेक्शन बात करें इन दोनों का। ये कहानी मेरे को पता चला कि ऑलवेज मेरा नेगेटिव होगा, always negative in case of irreversible. अब इन दोनों को मैं मिला लिया था कि ये रिवर्सिबल के केस में डेल क्यू बाई टी मतलब Clausius inequality for reversible cycle is zero del Q by T, और इनरिवर्सिबल के लिए Clausius inequality del Q by T less than zero, और ये दोनों के लिए मैंने लिख दिया था रिवर्सिबल इनरिवर्सिबल। ठीक है, समझ गए। अच्छा, फिर मैंने कहा था न्यूमेरिकल कि कभी कभी क्या है मल्टी सिंक और मल्टी सोर्स दे दिया जाता है। जैसे देखो दोनों क्या सोर्स है, सोर्स क्या होता है सर, जहां से मेरा हीट लेते हैं, यहाँ में सिस्टम को हीट मिलता है, तो ये मेरा इंजन है, ई बोले तो इंजन, ये पहला इंजन, ये दूसरा इंजन। देखो यहाँ पे हीट मिल रहा है और यहाँ से एक हीट से यहाँ दो में हीट दिया जा रहा है, दो में हीट दिया जा रहा है, दिया जा रहा है या लिया जा रहा है, कुछ भी हो रहा। तो यहाँ भी आपको बोलेगा क्लोसेस्ट इनइक्वलिटी लगाने के लिए, तो हम लोग ये देखे थे कि सर क्लोसेस्ट इनइक्वलिटी। अच्छा और एक चीज, ये जो आपका इस तरह का इंजन देगा ना, ये अधिकतर आपको बोलेगा कि रिवर्सिबल इंजन क्या है, reversible, most of the case, most of the case reversible ही बोलेगा, क्योंकि रिवर्सिबल बोलेगा, जैसे बोल दिया आपको कि रिवर्सिबल, मोस्टली रिवर्सिबल सिस्टम, या फिर बोल देगा कार्नोट बेस्ड, या बोलेगा आइडियल इंजन है। आइडियल बोले, कार्नोट बोले या रिवर्सिबल बोले, कहना तो एक ही है, कहानी एक ही है सर। वो मेरा बात करा किसका, बात करा रिवर्सिबल का। और रिवर्सिबल के केस में हम लोग देखें कि डेल क्यू बाई टी जो होता है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, जितना हीट लिया उतना रिजेक्ट करेगा तो जीरो।
यानी कि जो भी sum of the heat interaction होगा ना विथ रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर बराबर जीरो कर देंगे। देखो बराबर जीरो करा गया यहाँ भी और बराबर जीरो करा गया यहाँ भी, दोनों में देख लो। जब मान लो मल्टी सोर्स है तो क्या करेंगे, टी वन बटा क्यू वन करेंगे, वन क्यू वन बटा टी वन, देखो क्यू वन बटा T one plus Q two बटा T two plus Q two बटा क्यू थ्री बटा टी थ्री, बस। अब अंतर आ जाता है ये चीज कि हीट, हीट एडिशन कर रहे हैं या हीट रिजेक्शन कर रहे हैं। When heat added to the system positive, तो क्यू वन हीट ऐड किया जा रहा है पॉजिटिव लेंगे, क्यू टू ऐड पॉजिटिव लेंगे और क्यू थ्री रिजेक्ट हो रहा है नेगेटिव लेंगे, इसलिए क्यू थ्री नेगेटिव है। यहां देखो क्यू टू बाहर जा रहा है यानी रिजेक्ट हो रहा है, तो heat rejected to the system तो क्या आ जाता है नेगेटिव, और क्यू थ्री आपका देखो अंदर जा रहा था पॉजिटिव लेंगे, और क्यू वन भी अंदर जा रहा था पॉजिटिव लेंगे, तो इस बार क्यू वन और क्यू थ्री पॉजिटिव है तो क्यू वन क्यू थ्री पॉजिटिव है, क्यू टू नेगेटिव है, खेल खत्म। चलो नाइस, आगे बढ़ जाता है। अच्छा और एक चीज, और एक चीज, और एक चीज, कभी कभार अगर क्वेश्चन में नहीं दिया आपको रहेगा कि सर पॉजिटिव लेना है नेगेटिव लेना है, एरो भी नहीं बोलेगा, तो आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। ध्यान सुनो क्या मैं बोल रहा हूँ, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आप सबका ना पॉजिटिव, जैसे मान लो यहाँ एरो दिया गया लेकिन मैं यहाँ पे अगर एरो हटा दूं तो यहाँ भी एरो नहीं, यहाँ भी एरो नहीं, यहाँ भी एरो नहीं है, तब क्या करोगे, सब आप पॉजिटिव लेना, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, जिसका भी वैल्यू नेगेटिव आएगा वो समझ लेना उसका एरो जो है ना वो ऑपोजिट कर देना। जैसे आप कोई भी एरो मान के चल रहा ना, कहने का मतलब ये है कि मैं मान लेता हूँ पॉजिटिव मतलब कि सब हीट एडिशन मान लेता हूँ, सपोज कि हीट एडिशन आया, हीट एडिशन आया, इसको भी मान लेना हीट एडिशन किया जा रहा है, लेकिन चूंकि हीट एडिशन तो कुछ तो रिजेक्ट करेगा, तो इसमें आपने हीट रिजेक्शन मान लिया, अपने अनुसार मान लिया, इन दोनों को पॉजिटिव मान लिया और इसको नेगेटिव मान लिया, ये मैं नहीं बताया था, इसको क्या मान लिया आपने, नेगेटिव मान लिया। आप समझना, इसको नेगेटिव मान लिया ना, अब अगर वैल्यू आपको मिल रहा है ऑटोमेटिकली क्यू थ्री बटा टी थ्री आपको नेगेटिव मिलेगा। अगर नेगेटिव मिल गया इसका मतलब क्या समझे कि ये है हीट एडिशन था, और कोई वैल्यू अगर अब मिल गया कि भाई ये मेरा नेगेटिव आ गया, इट मींस वो अपोजिट जो भी आएगा नेगेटिव वैल्यू जो आप माने हो उसका अगर नेगेटिव आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, वो मेरा उल्टा साइन कर देना, उल्टा साइन कर देना। समझ गए, समझ, ये चीज ध्यान रखना आप लोग, ये चीज क्लियर है। वही यहाँ पे नोट डाउन करके लिख दिया गया है, अगर ध्यान दो यहाँ पे क्या कहा गया है, if direction of the heat not given, अगर हीट का डायरेक्शन नहीं दिया गया, जैसे देखो यहाँ पे कोई हीट का डायरेक्शन नहीं दिया गया, इधर जा रहा है या फिर इधर जा रहा है, उस केस में let any direction as you want, जो आपका मन है वो ले लो, किसी को भी एडिशन करो, इसको बाहर कर दो, नेगेटिव मान लो, इसको नेगेटिव मान लो, इसको पॉजिटिव मान लो कि ये हीट ऐड किया जा रहा है। And if it's come negative, अगर उसका वैल्यू नेगेटिव आएगा, जो भी डायरेक्शन रहेगा उसको अपोजिट लेना कि भाई साहब मान लो Q two upon T two जो है ना ये मेरे को आ गया नेगेटिव, इसका मतलब जो डायरेक्शन लिए थे वो अपोजिट, यानी हम लोग आउटवर्ड लिए थे इनवर्ड, ये अंदर आ रहा है, बस ये एक हो जाएगा, है ना। एग्जाम्पल ही बता रहा हूं डियर सरफराज, एग्जाम्पल ही बता रहा हूं। कुछ भी जैसे ये चीज हम लोग कुछ भी वैल्यू ले लिए, जैसे मान लो ये ले लिए दस बटा इस तरह से, मान लो दस है मेरा हीट और नीचे में टेम्परेचर जा रहा वन, चलो समझा देता हूं मैं इस तरह से। हीट एडिशन यहाँ पे कुछ आ जाएगा पचास बटा तीस आ जाएगा, है ना, और इसका वैल्यू कुछ निकालने बोलेगा, मान लो टी थ्री निकालने बोला है, है ना, क्यू थ्री निकालने ही बोला आपको, और यहाँ पे कुछ भी दे दिया है, या नीचे में मान लो इसे पचास दिया गया, तो इसका कैलकुलेट करोगे कि दस बटा दस तो आ गया एक, प्लस मान लो पचास बटा यहाँ सौ ले लेते हैं, तो ये आपका सौ ऊपर था मान लो पचास, तो आ जाएगा प्लस दो, तो वन प्लस टू, और यहाँ आ जाएगा क्यू थ्री और इसको मैं नेगेटिव मान लो लिया हूँ और इक्वल टू 50 आया है। अब इसको जो भी करेंगे, अब Q3 का वैल्यू तो आ गया ना, इसको दो तीन करेंगे, तीन जोड़ दिए, तीन आ गया और ये मेरा उधर चल जाएगा, 50 से इंटू कर जाएगा और ये माइनस आया है, है ना, तो क्या आ जाएगा 150 आ जाएगा। तो Q2 यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, आया मेरा नेगेटिव, नेगेटिव आ गया वैल्यू, राइट। अगर ये नेगेटिव वैल्यू आया तो जो भी मैंने माना है उसका ऑपोजिट डायरेक्शन ले लेंगे। तो Q2 जो आया यहाँ पे क्या है, Q3 निकाले, तो ये Q3 अगर था तो Q3 negative आ गया, डायरेक्शन हम लोग इनवर्ड लिए थे तो आउटवर्ड हो जाएगा, अंदर की ओर हो जाएगा, है ना, समझिए, बस ये कहानी है, बस बहुत ही सिंपल है। इसमें से आपको मान लो इन तीनों में से छह है ना, एक दो तीन, हीट तीन, टेम्परेचर तीन, तो छह में से पांच दिया रहेगा, एक आपको अननोन रहेगा, वो निकालना रहेगा। तो उसका साइन अगर अपोजिट आ गया तो पता चल जाएगा कि वो आपका क्या है, अलग है वैल्यू, समझ गए। चलिए, और इज इक्वल टू तो जीरो कर ही लेना आप लोग, ठीक है। चलो कहानी आगे बढ़ जाता है। तो ये आपको ये मैंने बता दिया रिवर्सिबल, इनरिवर्सिबल, और ये इम्पॉसिबल में आपको बताया था कि इम्पॉसिबल क्योंकि भाई साहब ये अगर ये देखो ये दो तो केस हम लोग समझ गए ना, यहाँ पे मैंने आपको तीनों के समझा दिया कि रिवर्सिबल के लिए, इनरिवर्सिबल के लिए। अगर कोई बोलेगा sir del Q by T क्या जीरो से मेरा बड़ा हो सकता है, बड़ा हो सकता है अगर मैं बालू रिवर्सिबल के लिए या इनरिवर्सिबल किसी के लिए भी, चाहे मेरा रिवर्सिबल रहे या इनरिवर्सिबल, क्या sir del Q by T मेरा बड़ा हो सकता है? कभी नहीं बड़ा हो सकता। क्यों? क्योंकि बड़ा कब होगा, आप ये बड़ा कब बोलोगे, बड़ा ये तब बोलोगे जब Q2 मेरा, Q2 मेरा क्या होगा, Q2 मेरा छोटा हो जाएगा, है ना, ये जब मेरा होगा तब। तो यहाँ पे तो हम लोग जानते हैं ना कि Q2 मेरा जो होगा इन रिवर्सिबल ये हमेशा बड़ा होगा, मतलब होगा अगर 100 लिए थे तो इसको क्या मानते हैं 101, क्योंकि बेसिकली Q2 क्या है, reject, heat rejection, heat rejection हमेशा ज्यादा होगा रियल लाइफ में। आइडियल के केस में तो हीट रिजेक्शन कम से कम होगा, लेकिन अगर इसको पॉजिटिव करना है तो वो कब होगा, जब ऐसा होगा कि अगर 10 में दे रहा हूं ना, 10 किलो जूल दे रहा हूं, और ये मेरा अगर मान लो 7 जूल का काम किया, 3 जूल का रिजेक्शन किया है, और रियल लाइफ में अगर आप 10 जूल देते हो तो ये मेरा काम करेगा किसका, ये ज्यादा कम मेरा, मतलब समझ लो ये 8 जूल का कर देगा काम और 2 ही जूल रिजेक्ट किया। बताओ ये पॉसिबल है क्या? ये कभी पॉसिबल हो सकता है कि भाई Q2 मेरा जो है ना ये ज्यादा क्या हो गया, बड़ा हो गया, तभी ये चीज होगा कि ये बड़ा हो गया कि मान लो 3 है और माइनस दो है तो अब पॉजिटिव आया, जो कि ये कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि आइडियल कंडीशन है ना। इसके लिए आप लोग को याद होगा अजम्पशन कितना लिया गया था कार्नोट में, है ना, सिलेंडर का हेड को इंसुलेटर बना रहा है, दिस बना रहा है, सब रिवर्सिबल प्रोसेस बना रहा है, परफेक्ट गैस लेके चल रहा है, है ना, कभी आइसोथर्मल मान रहा है, एडियाबैटिक मान रहा है कि टेम्परेचर बढ़ना भी नहीं चाहिए, हीट आ रहा है, सब कंडीशन तब रिवर्सिबल बना था। तो ये रिवर्सिबल का कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये इससे भी कम आ जाए। यहाँ देखो इससे ज्यादा हो गया हीट रिजेक्शन, मतलब ज्यादा रिजेक्ट कर रहा है, वर्क डन कम दे रहा है रिवर्सिबल केस में, ये हो ही नहीं सकता। इसीलिए ना पॉजिटिव होगा ना ही वैल्यू बड़ा होगा, इसलिए कभी भी ग्रेटर देन नहीं हो सकता। जब भी ग्रेटर देन होना जाए ये मेरा इम्पॉसिबल है, क्या हो जाएगा मेरा, ये मेरा इम्पॉसिबल हो जाएगा स्टेटमेंट। तो यहीं पे सेम चीज कहा गया, this is for reversible cycle, this is for irreversible cycle and this is for impossible, यानी कि del Q by T is greater than zero is in reverse, uh, impossible, right? Why? Because in any case Q2 is always greater than Q2 in reversible is impossible. Any case, कोई भी केस लोगे तो Q2 greater than Q2 in reversible होगा, which is not possible. Always Q2 जो मेरा इनरिवर्सिबल होगा ना, लॉसेस वाला, वही ज्यादा बड़ा होगा, वही ज्यादा बड़ा होगा Q2 से। ये वाला चीज इम्पॉसिबल है। चलो ये चीज समझे, ये चीज समझे। चलिए फिर हम लोग बात किए थे एंट्रोपी के बारे में। किसके बारे में बात किए थे? एंट्रोपी के बारे में समझे थे। अब एंट्रोपी के बारे में क्या समझे थे हम लोग? हम लोग इसके लिए भी लिए थे रिवर्सिबल, केवल रिवर्सिबल का मैं समझाया था, आज हम लोग उसके बाद भी डिस्कस करेंगे रिवर्सिबल। और ये मैं आप लोगों को बताया था कि ये कनेक्ट करना फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics, जहां से हम लोग को पता चला था एंट्रोपी के, सॉरी एंट्रोपी बोल रहा हूं, इंटरनल एनर्जी के बारे में, याद होगा आप लोग को मैंने क्या बताया था इंटरनल एनर्जी के बारे में। जब heat del Q equal to D U plus del W, ये होता फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics. तो हम लोग क्या देखे थे कि del Q minus del W कर रहे हैं, ये दोनों को दोनों होता पाथ फंक्शन, लेकिन इन दोनों का डिफरेंस की वजह से मेरा आया था एक पॉइंट फंक्शन, क्योंकि ये दोनों का पाथ जो है ना, ये डेल क्यू बराबर हो जाता मेरा डेल डब्ल्यू। तो बोले सर ये भी पाथ और ये भी पाथ है, लेकिन दोनों बराबर कैसे हो गया कि दोनों पाथ अलग अलग है। जैसे मान लो बोलेंगे मैं इसका हीट, इसका एरिया इतना बड़ा होता है, और मैं बोलूंगा वर्क, मान लो ये मैंने रेड वाला लिया हीट का, और मैं ग्रीन वाला लेता हूं, ये मेरा वर्क का है, तो वर्क एरिया अलग होता सर, हीट का एरिया अलग होता, तो बराबर कैसे हो गया? दोनों तो पाथ है, दोनों अलग अलग है। लेकिन जब इन, इन दोनों अलग अलग है, लेकिन जब इन दोनों का हम लोग नेगेटिव किए थे, डिफरेंस लिए थे, फिर जो है ना पता चला था दोनों सेम है। तब पता चला यानी इनके दोनों डिफरेंस की वजह से एक प्रॉपर्टी आएगा जो मेरा पॉइंट पे डिपेंड करता है, वही आता है इंटरनल एनर्जी। उसी तरह से यहां भी हम लोग क्लोसेस्ट इनइक्वालिटी का यूज करके हम लोग एक नया प्रॉपर्टी को जन्म पैदा करेंगे और वो मेरा होगा एंट्रोपी। इसीलिए मैं आपको सबसे पहले मैथमेटिकल के थ्रू इसको समझाने का ट्राई करा था। मैंने क्या एग्जांपल लिया था, एक रिवर्सिबल साइकिल लिया था, बेसिकली दो लिया था। एक मैंने बात करा कि ए पाथ के थ्रू एक से लेकर दो तक जा रहे हैं और रिटर्न आ जा रहे हैं बी के थ्रू, ये रिवर्सिबल है। और दूसरा मैंने कहा था कि फिर से मैं वन से लेकर टू तक जा रहा हूं, लेकिन अब घूम के आ रहा हूं सी पाथ के थ्रू, तो दो साइकिल हुआ। एक हो गया कौन सा साइकिल, वन ए टू और फिर B one, one A two B one red वाला, और दूसरा हो गया वन ए टू तक तो गए लेकिन अब सी वन से आए, तो दो साइकिल हो गया। तो ये पहला साइकिल और ये दूसरा साइकिल। क्लोसेस्ट यूनिट के लिए मुझे पता है del Q by T equal to zero, चूंकि रिवर्सिबल साइकिल लिए हैं तो रिवर्सिबल के लिए हमको पता है कि del Q by T equal to zero आता है, राइट। यानी कि सबके बराबर हम लोग जीरो लेंगे और जीरो लेके कंपेयर करेंगे। और चूंकि ये साइकिल जो है ना एक दो प्रोसेस से मिलकर बना, दोनों साइकिल। पहला साइकिल की बात करेंगे तो ये रहा पहला साइकिल, देख लो पहला साइकिल हुआ ना वन ए और टू, ये पहला, सॉरी ये प्रोसेस हो गया पहला प्रोसेस। तो देखो ये हो गया आपका पहला प्रोसेस कौन सा, वन ए टू। तो वन ए टू में भी कुछ ना कुछ हीट मेरा लिया है सिस्टम में या दिया है, जो भी किया है, हीट एडिशन या हीट रिजेक्शन, तो किया तो होगा कुछ टेम्परेचर लिमिट में, तो डेल क्यू बाई टी कुछ हो जाएगा इसके लिए, इस प्रोसेस के लिए। और जब रिटर्न आया होगा तब कुछ हीट आपका लिया है या दिया है विथ रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर, तो यहाँ भी आया किस प्रोसेस, टू बी वन के थ्रू, तो यहाँ पे is equal to zero क्यों कर दिया, क्योंकि रिवर्सिबल है। अभी फिलहाल हम लोग पॉजिटिव ही दोनों मान के चले हैं, पॉजिटिव मतलब हीट एडिशन हुआ मान लेते हैं अभी फिलहाल। फिर किए सेकंड साइकिल के लिए, यानी कि वन एट के गए और सी के थ्रू आए। यहाँ भी दो प्रोसेस है, एक प्रोसेस आ गया one A two, one A two जिससे जा रहे हैं, यहाँ भी कुछ मेरा हीट का एडिशन हुआ विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर, और एक टू सी के वन के थ्रू आ रहे हैं, यहाँ भी टू सी वन। और आपको पता है कि जाने का एक ही रास्ता था, चाहे मैं जिधर से भी आऊं जाने का रास्ता तो यही वाला था, टू वन ए टू। देखो यहाँ भी आपका वन ए टू है, यहाँ वन ए टू है, तो इसको मैं नेगेटिव कर देता हूँ, घटा देता हूँ, तो ये दोनों ये पॉजिटिव हो जाएगा नेगेटिव हो जाएगा, ये दोनों तो कट जाएगा मेरा, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव कट गया, बचा ओनली ये दिस वन, ये दिस वन बचा। तो इस चीज को लिख सकते हैं क्या कि del Q by T two B one minus del Q by T two C one. तो ये चीज मैंने करा, ये चीज, और इक्वल टू बराबर, क्योंकि रिवर्सिबल का केस है। और जैसे इसको मैं इधर कर दिया फिर वही वाला कंडीशन आ गया, क्या सर ये भी मेरा हीट है और ये भी मेरा हीट है, और सर हीट मेरा पाथ फंक्शन होता है, हीट मेरा एरिया पे डिपेंड करता है, ये पॉइंट पे डिपेंड करता नहीं है। लेकिन यहाँ पे टू बी वन और टू सी वन ये दोनों अलग अलग एरिया भी बता रहे हैं। देखो टू बी वन कौन सा है, टू बी वन। तो अगर मैं वॉल्यूम साइड में अगर प्रेशर साइड और वॉल्यूम मान लेता हूँ और वॉल्यूम साइड में एरिया देखता हूँ तो इसका एरिया इतना बड़ा है, और अगर मैं इसके बाद वाला देखता हूँ तो क्या है मेरा टू सी वन है, और टू सी वन को अगर मैं ग्रीन से दिखाता हूँ आप लोग को, किससे, ग्रीन से इसको दिखाता हूँ, तो इसका सर, इसका एक सेकंड, इसका सर एरिया तो टू सी वन का इतना बड़ा आ जाएगा, बड़ा एरिया है। लेकिन सर ये दोनों बराबर कैसे हो गया? मतलब कि कहीं ना कहीं बराबर अगर प्रूव कर रहे हैं तो हो है बात ऐसा, यानी इसके बीच में कहीं ना कहीं कोई मेरा फंक्शन आएगा जो कि पॉइंट पे डिपेंड करेगा, जो इनिशियल और फाइनल पॉइंट पे डिपेंड करेगा। आखिर वो क्या है? तो ये कहा गया कि process del Q by T for a process, और ये प्रोसेस का बात कर रहा हूं, साइकिल का नहीं बात कर रहा हूं, प्रोसेस है, समझ रहे हो ना, प्रोसेस बात कर रहा हूं, क्योंकि ये अलग प्रोसेस था, वन ए टू अलग प्रोसेस है और टू सी वन अलग, क्योंकि ये अलग प्रोसेस है, ये एक प्रोसेस दो प्रोसेस, या दो प्रोसेस मिलकर एक साइकिल बना है, तो दो अलग प्रोसेस है, टू बी वन अलग प्रोसेस, टू सी वन अलग प्रोसेस। तो प्रोसेस के लिए does not depend on path, path पे डिपेंड नहीं करता, मतलब नॉट अ, यहाँ पे नॉट अ पाथ फंक्शन निकला था, है ना, नॉट अ पॉइंट फंक्शन, है ना, नॉट अ पाथ फंक्शन, ये मेरा पाथ फंक्शन नहीं है, तो क्या है, तब ये मेरा पॉइंट फंक्शन है, पॉइंट फंक्शन है, समझ गए। तो यहां से क्या निकला, यानी कि डेल क्यू बाई टी जो है ना, अगर मेरा पॉइंट फंक्शन होगा तो मेरा सिस्टम का प्रॉपर्टी होगा, चेंजिंग प्रॉपर्टी होगा, तो क्या होगा भाई, यही प्रॉपर्टी का हम लोग नाम क्या दिए, इसी प्रॉपर्टी का आगे चलकर हम लोग नाम दिए एंट्रोपी, ठीक है, एंट्रोपी नाम दिए। तो अब मुझे पता चला दो चीज, दो चीज क्या पता चला कि सर रिवर्सिबल के केस में डेल क्यू बाई टी जो होता फॉर रिवर्सिबल केस होता है जीरो, और रिवर्सिबल ये साइकिल था, this is your reversible cycle. लेकिन यही अगर बोलेगा कि डेल क्यू बाई टी, देखो यहाँ पे साइक्लिक इंटीग्रल नहीं देंगे, साइकिल नहीं, ये प्रोसेस का, अगर मैं प्रोसेस के लिए बात करूं तो, तो फिर आ जाता है यहाँ पे डीएस। सर एंट्रोपी डेफिनेशन क्या है होगा विथ एग्जांपल बता रहे, बता रहे, ये मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूं कि एंट्रोपी के जर्म, देखो अभी मैं डायरेक्ट आपको बताने लगूंगा कि एंट्रोपी मेरा प्रॉपर्टी है, उसको डी से लिखते हैं, वो क्या होता है। तो आप बोलते हैं सर पहली बात एंट्रोपी क्यों हुआ पॉइंट फंक्शन, क्यों इसको डीएस से लिख रहे हैं, क्यों इसको डेल एस से क्यों नहीं लिख रहे हैं, ये क्या है, ये कहाँ से आया, तो पहले इसको पैदा तो करने दो। अभी होता ना किसी बच्चा का नामकरण कब होता है, जब बोला जाता है कि भाई छठी है उसका, है ना, अब बच्चे का नाम दिया जाएगा, बच्चा पहले बर्थ तो होने दो बच्चा का, तो बेचारा अभी तो एंट्रोपी जस्ट आपका पैदा ही हुआ है, समझ गए डियर। तो हम लोग ऐसे समझ रहे हैं ना चीजों को, एकदम बेसिक से लेके चल रहे हैं कि आखिर ये आया कहाँ से है। तो इसी वजह से जैसे इंटरनल एनर्जी आता फर्स्ट लॉ से सेकंड लॉ में, इसीलिए कहा जाता है कि फर्स्ट लॉ से किस चीज के बारे में आइडिया पता चलता है, किस चीज का उत्पत्ति या हम लोग इसको जनरेट करते हैं, तो इंटरनल एनर्जी को। वहीं अगर कहा जाता है सेकंड लॉ, सेकंड लॉ किस चीज का बारे में आइडिया पता चलता है, फिर किस चीज को उत्पत्ति या फिर उसको बर्थ करा जाता है, तो एंट्रोपी पैदा होता है इसके डिफरेंस से, है ना। चलिए बिल्कुल डियर, बिल्कुल आप टेंशन ना लो, अभी हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे, छोड़ने वाले थोड़ा ना, राइट। तो यहाँ से तो क्या समझे, फिर से समझ लो कि अगर कोई बोलेगा डेल क्यू बाई टी है और मैं बोल दूं साइकिल, मान लो साइकिल की इंटीग्रल नहीं बोलेगा और फिर बोलेगा del Q by T process के लिए बताइए, तो जब कोई बोलेगा साइकिल के लिए, तो सर साइकिल के लिए आपने कहा था जीरो, जितना हीट लिया उतना टेम्परेचर गया, क्योंकि रिवर्सिबल रहता है, है ना, वही रिवर्सिबल साइकिल है ना, ये भी रिवर्सिबल ही है, ये रिवर्सिबल प्रोसेस है, लेकिन तो रिवर्सिबल साइकिल के लिए जीरो और रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए सर चेंज इन एक नया प्रॉपर्टी बनता है जिसको बोलते हैं change in entropy, change in entropy. तो ये हो गया कहानी। अब सर ये अगर प्रॉपर्टी है, अगर प्रॉपर्टी है तो हुआ पॉइंट फंक्शन, मतलब एंट्रोपी is thermodynamic property और it's a point function, it not a path function. और अगर पॉइंट फंक्शन है तो इसका चेंज लिख सकते हैं क्या, S two minus S one कर सकते हैं ना, D S equal to S two minus, जैसे हम लोग प्रेशर का चेंज देखते थे पॉइंट पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर का देखते हैं, उसी तरह ये भी हो गया कहानी, ठीक है। और उसको दिखाते हैं डीएस। और आपको ये भी पता था, मैं बताया था डी बेसिकली चेंज को बताता, किसको बताता, चेंज को, चेंज। यहाँ पे अगर टी लिख देंगे तो चेंज इन टेम्परेचर आ गया, यहाँ पे एस है तो चेंज इन एंट्रोपी, चेंज कौन सा चेंज, फाइनल माइनस इनिशियल, मतलब दो पॉइंट पे डिपेंड करेगा, इसीलिए तो बोला था कि बराबर हो गया था, दोनों पॉइंट पे डिपेंड कर रहा है। अब इसको मैं डायरेक्ट कर सकता हूँ S two minus S one, तो इसके जगह मैं लिख सकता हूँ कि ये प्रॉपर्टी कुछ मेरा एस बता रहा होगा एस टू और ये बता रहा होगा एस वन, तो S two equal to S one आ गया, ये कर सकते हैं। चलिए ये चीज हो गया। अच्छा फिर मैं आपको कहा था कि why we take temperature as a absolute, हम लोग टेम्परेचर को एब्सोल्यूट क्यों लेके चलते हैं, because it is impossible to reach absolute zero temperature. हम लोग टेम्परेचर लेके चलते हैं एब्सोल्यूट टेम्परेचर, जिसको केल्विन बोलते हैं, केल्विन, केल्विन कभी भी नेगेटिव क्यों नहीं होता, नेगेटिव दूर की बात है, जीरो भी क्यों नहीं होता, क्योंकि मैंने आपको कहा था ये सेकंड लॉ को वोलेट करता है। देखो ये अगर जीरो होता है ना तो देखो पचास है पॉजिटिव है, पचास है, यहाँ चालीस आएगा पॉजिटिव, यहाँ पे चालीस प्लस तीस आएगा, प्लस बीस आएगा, प्लस एक रहेगा, जीरो नहीं होगा, नेगेटिव तो दूर की बात। ऐसा क्यों सर? क्योंकि अगर मैं जीरो केल्विन बोल देता हूं तो देखो दिक्कत क्या था, दिक्कत मैं आपको समझाता, this is my cycle, कोई भी साइकिल है जहां से हीट एडिशन लिया गया है, वर्क डन हुआ हीट को रिजेक्ट कर रहा है। और चूंकि मैं क्या बोल रहा हूं कि इस बारे में टेम्परेचर को जीरो ले लूंगा, जैसे यहाँ पे बोल रहा हूं कि मैं घट नेगेटिव, क्योंकि ऊपर वाला बात सर ऊपर को क्यों नहीं जीरो, ऊपर तो सोर्स है, सोर्स होता high temperature, this is your high temperature, और नीचे वाला होता मेरा लो टेम्परेचर। तो लो को मैं इतना लो कर दिया कि जीरो कर दिया, सपोज करो, तो जैसे जीरो हो जाएगा तो आप क्या देखोगे, अगर मैं क्लोसेस्ट इनइक्वल लगाता हूं क्यू वन बटा T one equal to Q two बटा टी टू, और मुझे फाइंड आउट करना क्या है, क्यू टू फाइंड आउट करना है, तो Q two equal to T one ऊपर चल जाएगा, और यहाँ पे टी टू का वैल्यू तो है जीरो, टी टू का वैल्यू हो जाएगा जीरो, समथिंग पूरा का पूरा हो गया वैल्यू जीरो। अगर ये जीरो यानी एक ही रिजर्वर में काम कर रहा है, यानी ये सेकंड लॉ को वोलेट कर रहा है, और सेकंड लॉ को वोलेट कर रहा है, मैंने केल्विन प्लांक स्टेटमेंट को वोलेट करा, इंजन को ही वोलेट करा, इंजन को मान ही नहीं रहा है, यानी ये इम्पॉसिबल कंडीशन आ जाएगा, ये पीएमएम टू बन गया। इसीलिए टेम्परेचर को केल्विन को एब्सोल्यूट और पॉजिटिव लेके चलते हैं, ठीक है। यस यस स्लोप शक्ति, अगर टेम्परेचर जीरो केल्विन then ये PMM two perpetual motion machine of second kind which is not possible, जो बताता है कि हंड्रेड परसेंट मेरा हीट को वर्क डन में कन्वर्ट कर देगा। जबकि रियल लाइफ में इंजन क्या होता है, कुछ ना कुछ लॉस होता है। आपका इंजन गर्म हुआ ना तो हीट का काम था वर्क डन करना, लेकिन कुछ मेरा इंजन गर्म होकर हीट लॉस हुआ, तो ये चीज है। Single process second law, yes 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 yes, single process, अगर सिंगल प्रोसेस नहीं सिंगल रिजर्वियर बोलेंगे, ये मेरा रिजर्वियर है जहां से हीट दे रहे हैं। हाँ बोल सकते हो प्रोसेस भी बोल सकते हो, you can say that single process अगर होगा तो ऑटोमेटिकली वो मेरा वॉलेट कर देता सेकंड लॉ को। तो इसीलिए हम लोग टेम्परेचर को केल्विन, इसलिए दुनिया में कभी भी आप टेम्परेचर का कॉन्सेप्ट बनाते हो ना, न्यूमेरिकल बनाते हो, चाहे एट क्लास में नाइन क्लास में बनाए होंगे, तो जब भी कभी भी अगर डिग्री सेल्सियस में कोई रहता है ना, तो फट से क्या करते हैं, दो सौ तिहत्तर जोड़ के उसको हम लोग कर देते हैं दो सौ तिरासी केल्विन, फिर बनाते हैं। अब एट नाइन टेन वाले टीचर लोग को कहां से पता सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics, फिर भी थोड़ा बहुत पढ़ा जाता है, लेकिन इतना डिटेल तो कोई नहीं पढ़ता। इंजन क्या होता है, सेकंड लॉ केल्विन प्लांक क्या बोलता है, क्लोसियस स्टेटमेंट क्या बोलता है, राइट। अभी आप लोग को एज इंजीनियर समझ में आ रहा होगा। अब आप लोग को किसी बच्चा को भी अगर कभी हेल्प कर दे सकते हो, कोई अगर बोलेगा ये भैया क्यों करते हैं, तो आप बता सकते हो कि चलो मैं आपको बताता हूँ आज कहानी कैसा क्यों होता है, है ना। डायरेक्ट आप बोल सकते हो, एग्जाम्पल के तौर समझा सकते हो कि बाइक में बाबू इस तरह से आप मजा आएगा आप लोग को। अच्छा कमल बोल रहे सर कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप लोग को समझने में दिक्कत हो रहा तो मैं आप लोग से वेरीफाई करता हूँ, आप बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, बेझिझक हो गए। बाकी क्लास का मैं नहीं लूंगा गारंटी, लेकिन मेरा गारंटी ये है कि मैं आप लोग को कोई भी कॉन्सेप्ट जब तक पार ना क्लियर ना हो मैं आगे ही नहीं बढ़ूंगा। एकदम मेरे पास तरीका हजारों समझाने का, आपको मैं समझाऊंगा। अगर यहाँ पे भी क्लास में अगर दो तीन बारी में समझ नहीं आता फिर भी आप मेरे को, मैं व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा, मैं आपको कॉल से समझा दूंगा बाद में क्लास के बाद, लेकिन समझा के छोड़ूंगा, बिल्कुल टेंशन ना लो, है ना, आप उस चीज का टेंशन ना लो, समझ गए? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब मैं कुछ और बात कर लेता हूं। अभी हम लोग बात किए थे किसके बारे में, कि एंट्रोपी के बारे में। तो second law of thermodynamics is a process, वही रिवर्सिबल प्रोसेस का बात करा गया। Second law of thermodynamics for reversible process के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, del Q by reversible process equal DS. अभी जब जस्ट मैंने कहा कि फॉर अ प्रोसेस के लिए डीएस लिख के चलते हैं, ठीक है।
यस यस, बिल्कुल बिल्कुल, सभी स्टूडेंट को, आप पढ़े हैं नहीं पढ़े हैं, है ना, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, बट आपको इतना मजा आएगा कि आपको चीजें समझ, मैं आपको इतना गारंटी दे देता हूं ना कि जो बच्चा पढ़ भी लिया है ना थर्मो वगैरह, जो तैयारी कर रहा कोई भी ए एन जे का, आप उसको टक्कर दे सकते हो। इस लेवल का मैं आपको पढ़ा रहा हूं, समझा रहा हूं, है ना। चलिए, entropy change of a system under a reversible, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या कंडीशन कहा गया। अब देखो होता क्या है ना, कोई अगर पूछे कि एंट्रोपी चेंज यानी कि change in entropy DS that is, that is your change in entropy, क्या है ये, क्योंकि डी बता रहा चेंज और एस बता रहा एंट्रोपी, तो चेंज इन एंट्रोपी, तो चेंज इन एंट्रोपी सिस्टम के लिए क्या होगा, किसी सिस्टम का एंट्रोपी पॉजिटिव नेगेटिव जीरो ये सभी क्या होगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बोल सकते हो सर। एंट्रोपी को समझने के लिए ऐसा कह सकते हैं कि पर यूनिट टेम्परेचर के लिए जो हीट में टेम्परेचर that, नहीं नहीं, अभी एंट्रोपी को मैं डिफाइन नहीं किया हूं डियर, अभी मैं आप लोग को एंट्रोपी का बर्थ समझाया हूं, अभी समझना। आप जो बोल रहे हो सुल-, अ, शुभेंद्र, आपने ये चीज जो कहा ना क्लोसेस्ट इनइक्वलिटी कहा, ये क्लोसेस्ट इनइक्वलिटी का आप डिफाइन कर रहे हो कि मैंने आपको क्लोसेस्ट इनइक्वलिटी की ये कहा था कि मेरा हीट जो है ना, हीट कितना मेरा आ रहा है या जा रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। अभी मैं एंट्रोपी का फिजिकल सिग्निफिकेंस, फिजिकल डेफिनेशन के बारे में डिस्कस नहीं कर रहा हूं, तो एंट्रोपी अभी, अभी वेट करो, थोड़ा सा वेट करो प्लीज, आप लोग थोड़ा वेट करिए। अभी एंट्रोपी पूरा कहानी नहीं कंप्लीट हुआ, आप लोगों को लग रहा है शायद एंट्रोपी खत्म हो गया, नहीं नहीं, अभी एंट्रोपी अभी देखोगे, देखो मैं समझा रहा हूँ, ये रहा आपका फिजिकल अपीयरेंस बताएंगे यहां से। देखो physical significance entropy, physical significance में पूरा समझाएंगे कि एंट्रोपी क्या होता है, सॉलिड लिक्विड गैस में कैसे एंट्रोपी आता है, तो बिल्कुल टेंशन ना लो, है ना। अब अभी अभी एंट्रोपी खत्म नहीं हुआ, एंट्रोपी आज ही खत्म कर देंगे, है ना, लेकिन अभी फिलहाल नहीं हुआ है, अभी हम लोग मैथमेटिकल समझे हैं, तो अभी बस आपको उतना ही जानना कि हाँ कैसे आया क्या है, बस अभी हम लोग धीरे धीरे जा रहे हैं, आप टेंशन ना लो। मैं वो तरीका अपना रहा हूं जिस तरीके से आप लोग बेहतर तरीके से समझ सकते हो, ठीक है। चलिए फिर मैं सिग्निफिकेंस में बताऊंगा ना, डेफिनेशन बताऊंगा तो ज्यादा मजा आएगा आपको। खैर अब बात करें कि एंट्रोपी चेंज अगर किसी सिस्टम के लिए बात करेंगे तो क्या होगा, सिस्टम का बढ़ेगा घटेगा क्या होगा, है ना। देखो अभी हम लोग बात करें चेंज इन एंट्रोपी क्या बताता है मेरा सिस्टम जो कि प्रॉपर्टी है। अच्छा, और डीएस इक्वल टू क्या देखे, del Q by T, del Q by T, यही तो हम लोग डेफिनेशन देखें जो हम लोग मिला यहां से कि del Q by T, del Q by T equal to DS, यही हम लोग देखते कि बिल्कुल सर यही हम लोग देखे थे ना। अब मैं क्या कर रहा हूं, मान लेता हूं कि सिस्टम में हीट हम लोग ऐड कर रहे हैं, सिस्टम में हीट दे, सिस्टम किसको मान लेंगे, मान लो कोई गैस है, समझना ये क्या है, मेरा गैस भरा हुआ है, इसमें, इसमें मेरा गैस भरा हुआ है, सिलेंडर के अंदर गैस भरा हुआ, अब मुझे जानना है कि इसका एंट्रोपी, चेंज एंट्रोपी मेरा बढ़ेगा कि चेंज एंट्रोपी मेरा घटेगा कि चेंज एंट्रोपी मेरा कांस्टेंट रहेगा, ये जानना चाह रहे हैं। तो वो एक मैं एक बारी में क्या करा कि अच्छा, और एक चीज, मेरा चेंज एंट्रोपी ना टेम्परेचर में केवल डिपेंड करता है, सॉरी हीट में डिपेंड करता है, टेम्परेचर में डिपेंड नहीं करता। सर क्यों, समझाता हूं। क्या मेरा डेफिनेशन था, डेफिनेशन बोल रहे हैं मैथमेटिकल, क्या डेफिनेशन, डेफिनेशन था कि DS equal to del Q by T. अच्छा, ऊपर में क्या है, ऊपर में आपका हीट है और नीचे में क्या है, टेम्परेचर है, वो भी kelvin in temperature, temperature in kelvin. और आपको पता है कि टेम्परेचर जो केल्विन है तो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, इसका वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहेगा, दो चार छह आठ कभी नेगेटिव नहीं जाएगा। अब ये जो डेल क्यू बाई टी है ओवरऑल, ओवरऑल वैल्यू नेगेटिव कब होगा, जब ऊपर वाला नेगेटिव होगा, जैसे ऊपर में माइनस चार बटा पॉजिटिव नीचे दो भी रहेगा फिर भी नेगेटिव, तो ऊपर अगर नेगेटिव हुआ तो नेगेटिव हो गया डीएस, अगर ऊपर पॉजिटिव हुआ तो पॉजिटिव हो गया, और ऊपर अगर जीरो हो गया तो जीरो बटा समथिंग तो जीरो, यानी पूरी तरह से डिपेंड किसमें कर रहा है, चेंज एंट्रोपी, तो चेंज एंट्रोपी पूरी तरह से डिपेंड कर रहा है हीट पे। तो यहां से एक क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव बन गया। ऑब्जेक्टिव क्या बनता है, मैं आपको क्वेश्चन लिख के दिखा देता हूं कि चेंज एंट्रोपी डिपेंड ऑन, क्या पूछा जाता है, change in entropy, entropy depends, depends upon, आपको ऑप्शन नंबर ए में दे देगा हीट, बी नंबर में बोल देगा आपको टेम्परेचर, आप लोग आंसर करो, सी नंबर में बोलेगा हीट एंड टेम्परेचर, और डी नंबर में बोलेगा मान लो एनर्जी, जैसे आपको बोलेगा यहाँ पे क्या, वर्क एनर्जी। बताइए तो क्या होगा यहाँ पे आंसर, ए नंबर में आपका है हीट, बी में है टेम्परेचर, सी में हीट एंड टेम्परेचर, डी में है एनर्जी। क्या होगा आंसर, कोई बच्चा इसको अगर बता पाएगा? बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट है ना, ए हीट पे, क्योंकि टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं किस लिए करा, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव है भाई साहब, कुछ भी करो पॉजिटिव रहेगा। तो उसे ऊपर वाला नेगेटिव हो गया तो नीचे भी नेगेटिव, ऊपर पॉजिटिव तो नीचे तो पॉजिटिव है ही, ऊपर जीरो तो पूरा जीरो। इसीलिए यहाँ पे लिखा क्या गया हीट। अगर अब बात करते हैं, ठीक है सर, अब मैं अगर इतना समझ में आ गया कि हीट ऐड करने से उसका फर्क पड़ता है, एंट्रोपी चेंज होता है, जो भी है नेगेटिव पॉजिटिव जीरो हो सकता है। अब हीट पे डिपेंड करता है, हीट ऐड करने से क्या आता है, हीट रिजेक्ट करने से क्या आता है, राइट। तो चलो कंडीशन जान लो। तो देखो heat added to the system, एक बारी heat rejected to the system, और एक बारी लिए हम लोग एडियाबेटिक। अच्छा, और एक चीज अगर मैं बोलूंगा कि del Q by T is equal to D S, ये एक प्रोसेस के लिए था, लेकिन कैसा प्रोसेस आप मेरे को बताओ, ये पैसा का प्रोसेस था, इक्वल टू डीएस। आप ही लोग बोलो क्या ये मेरा प्रोसेस, ये हम लोग लिखेंगे। अगर कोई बोलेगा कि del Q by T equal to DS, तो बोलेगा क्या है मेरा ए नंबर में, ये मेरा रिवर्सिबल प्रोसेस था, या फिर बी नंबर मेरा इन रिवर्सिबल प्रोसेस था। बताओ, ये भी बताओ एक बारी, ये मेरा रिवर्सिबल प्रोसेस था फिर इन रिवर्सिबल प्रोसेस था। यस, ये रिवर्सिबल प्रोसेस था, इट्स ए रिवर्सिबल प्रोसेस, क्योंकि अभी तक हम लोग इन रिवर्सिबल का कंडीशन नहीं लिए हैं। देखो स्टार्टिंग जब हम लोग किए थे चेंज एंट्रोपी तो रिवर्सिबल का केस, अभी हम लोग इन रिवर्सिबल का केस लिए ही नहीं है, समझ गए। इन रिवर्सिबल का केस देखो यहां से लेंगे केस टू, अभी नहीं लिए फिलहाल। चलो तो ये किसके लिए है, तो answer will be your A number, reversible, ठीक है। इसलिए देखो ये क्या है, ये एडियाबेटिक प्रोसेस जो लिए रिवर्सिबल एडियाबेटिक है, बस इतना समझाने का ट्राई करना। वेरी नाइस, कमल, सरफराज, सुवेंद्र, सुलभ शक्ति, सभी का शरीर का है ना, सभी का करेक्ट है। चलो इतना समझ गए। अब देखो क्या होता है, हाँ ठीक है डियर, आगे डिस्कस करेंगे। देखो अगर हीट ऐड कर रहे सिस्टम में तो हीट पॉजिटिव हो गया, और जैसे हीट बढ़ गया तो मेरा डीएस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। समझ रहे हो, डीएस को चूंकि पॉइंट फंक्शन है तो लिख सकते हैं S two minus S one, तो S two minus S one मेरा पॉजिटिव, यानी एंट्रोपी इंक्रीज कर गया। सिंपल कहानी। अगर हीट मेरा रिजेक्ट हो रहा है, हीट जा रहा है तो जा रहा है तो क्या अगर नेगेटिव हो रहा है, अगर ऊपर वाला नेगेटिव तो पूरा का पूरा डीएस नेगेटिव, यानी डीएस माने S two minus S one negative, यानी एंट्रोपी घट गया। और अगर मेरा एडियाबेटिक है, आपको पता है एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, हीट ट्रांसफर नहीं होता है, हीट ट्रांसफर जीरो। तो अगर ये ऊपर वाला जीरो तो ऊपर वाला डिवाइड बाई नीचे कुछ भी रहे, सौ डेढ़ सौ हजार करोड़, तो जीरो, तो डीएस जीरो यानी चेंज एंट्रोपी जीरो, यानी S two equal to S one, यानी कि एंट्रोपी हो गया कांस्टेंट। और जहां पे एंट्रोपी हो जाता कांस्टेंट उसको बोलते हैं आइसेंट्रोपिक। आइसो माने सेम और ट्रोपिक मतलब एंट्रोपी। आइसोट्रोपिक, आइसो एंट्रोपी से मिलके आइसेंट्रोपिक बना है। आइसो माने सेम, एंट्रोपी माने एंट्रोपी, सेम एंट्रोपी। इसीलिए मैं आप लोगों को बताया था, याद करो कार्नोट साइकिल। अब कार्नोट साइकिल में क्या कह रहा था कि सर अगर मेरा रिवर्सिबल एडियाबेटिक होगा, है ना, अगर मेरा रिवर्सिबल एडियाबेटिक होगा तो उसको हम लोग आइसेंट्रोपिक प्रोसेस भी कहते हैं। क्या मैं ये चीज आपको बताया हूं, अभी प्रूव कर दिया ना। तो देखो ये रिवर्सिबल एडियाबेटिक था, ऑटोमेटिकली रिवर्सिबल एडियाबेटिक क्या बन गया, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस बन गया। मतलब अगर मेरा डेल क्यू रहेगा जीरो और वो रिवर्सिबल रहेगा तो ऑटोमेटिकली डीएस भी जीरो हो जाएगा, जीरो, एंट्रोपी कांस्टेंट आ जाएगा, S two equal to S one आ जाएगा। इसीलिए, इसीलिए वीवीआई करके यहाँ पे ग्रीन से मैं लिख दिया हूं कि all reversible adiabatic process is always isentropic. कभी भी अगर कोई रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस बोल दिया तो वो हमेशा एकदम ये पत्थर में लिखा गया लकीर जैसा, वो हमेशा आइसेंट्रोपिक होगा ही होगा। देखो अब यहाँ पे कई सारे बच्चे बोलेंगे सर क्या मेरा कोई अगर आइसेंट्रोपिक बोल दे तो क्या वो मेरा रिवर्सिबल एडियाबेटिक होगा? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है, ये जरूरी नहीं है कि होगा, हो सकता है लेकिन जरूरी नहीं, पत्थर में लिखा लकीर नहीं है। लेकिन हाँ अगर कोई रिवर्सिबल एडियाबेटिक बोलेगा तो ये हंड्रेड परसेंट होगा। ये समझ आ रहा है मेरी बात? देखो मैं आपको अच्छे से लिख के बता देता हूं कि अगर कोई बोले कि रिवर्सिबल एडियाबेटिक है, एडियाबेटिक है, तो इसका आइसेंट्रोपिक होना, आइसेंट्रोपिक होना हंड्रेड परसेंट है, ये एरो इधर से इधर हंड्रेड परसेंट जाएगा। लेकिन अगर कोई बोलेगा कि आइसेंट्रोपिक अगर कोई प्रोसेस है, मतलब कि एंट्रोपी अगर कोई कांस्टेंट है, एंट्रोपी कांस्टेंट है, तो क्या वो मेरा रिवर्सिबल एडियाबेटिक हो सकता है? तो आप बोलेंगे it not hundred percent possible, मतलब ये जरूरी नहीं है, need not to be tree, tree बोल रहे ट्रू, ये क्या हो रहा है, need not, need not to be true, मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। आप बोलेंगे सर कैसे सर, बोथ आर सेम, नहीं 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 नहीं, बोथ आर नॉट सेम, ये हंड्रेड परसेंट होगा, इसके लिए ये हंड्रेड परसेंट नहीं होगा, ये हो भी सकता नहीं भी, ये माइट पॉसिबल और नॉट पॉसिबल, समझ गए? ये यस भी हो सकता है और नो भी हो सकता है, दोनों हो सकता है, हाँ भी नहीं भी सकता है। इसके बारे में डिस्कस मैं करूंगा, बिल्कुल टेंशन हर एक चीज का, मे और मे नॉट, यस मे और मे नॉट, वही मैं सोच रहा हूं क्या लिखूं, मे और मे नॉट, लेकिन हाँ ये वाला जरूर होगा, ये प्रोसेस बिल्कुल सही है, ये होगा ही होगा। रिवर्स ऊपर से नीचे जाना डिफिकल्ट है, समझा देंगे क्यों। खैर यानी अभी आप क्या समझे कि रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए डेल क्यू बाई टी होता है, और अगर एंट्रोपी सिस्टम का बढ़ रहा है, इसमें कब होता है, जब हीट ऐड करोगे सिस्टम में तब। एंट्रोपी घट रहा है कब होगा, जब हीट रिजेक्ट करोगे तब। और एडियाबेटिक के केस में एंट्रोपी कांस्टेंट रहता है क्योंकि एंट्रोपी कांस्टेंट हो गया। और ये भी मैं कहा दिया, देखो यहां से यहां जा सकता है, पॉसिबल है, लेकिन रिटर्न आएगा ये जरूरी पॉसिबल नहीं है। एंट्रोपी जब सिस्टम में भी इंक्रीज डिक्रीज और रिमेन कांस्टेंट। यही तो लास्ट में समझ आया कि एंट्रोपी किसी भी सिस्टम का बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है और कांस्टेंट भी रह सकता है। खेल खत्म, इतना इतना समझ गए। अब बात करते हैं किसके बारे में कि अगर केस नंबर टू में ले लेता हूं इनरिवर्सिबल कंडीशन। अब इसके देखते हैं कि भाई यहाँ पे मैं क्या बात कर रहा हूं बताओ। पहला प्रोसेस क्या लिए थे, भूल गए क्या आप लोग? पहला हम लोग लिए थे कि बात किए थे एंट्रोपी का, देखे थे चेंज एंट्रोपी जो निकाले थे किसके लिए, रिवर्सिबल के लिए। अब हम लोग चेंज एंट्रोपी यानी एंट्रोपी समझेंगे इनरिवर्सिबल के लिए क्या होगा, जो कि रियल लाइफ में देखने को मिलता है। रियल लाइफ में यही लास्ट आप लोग का है, ये जैसा आप समझ जाओगे ना वैसे हम लोग क्या करेंगे, ये प्रूफ में प्रूव कर दूंगा और प्रूफ के बाद डायरेक्ट हम लोग चल जाएंगे किधर, आपके फिजिकल सिग्निफिकेशन ऑफ एंट्रोपी। चलिए एक बार आप लोग यस नो कर दीजिए कि यहां तक चीजें समझ आ गया है तो मैं आगे बढ़ूं। क्या यहां तक चीजें समझ में आपको आ गया है? देखो आज दो घंटा का क्लास लेंगे डियर, ठीक है, तो आप लोग को हड़बड़ाना नहीं है। Clear, very good very good.
यस यस, चलिए ओके। तो सारे बच्चों को मेरा तो रिप्लाई मुझे मिल ही गया है, सुवेंद्र, कमल, सरफराज, सरीखा, रुपेश। चलिए डियर, तो आगे बढ़ जाता हूं। मैं बात करता हूं किसके बारे में, इनरिवर्सिबल कंडीशन, इनरिवर्सिबल साइकिल। अच्छा, अभी तक मैं आप लोग को एक चीज नहीं बताई हूं, अब जान लो। इनरिवर्सिबल जो प्रोसेस होता है ना उसको डॉट लाइन से दिखाया जाता है। जैसे देखो यहाँ पे आपका ए है, बी है और सी है। ए बी सी क्या है, ए बी और सी, ये सब पाथ है। ए बी सी क्या पाथ है, तो वो लिखा गया A path, B path, C path. और प्रोसेस का एक प्रोसेस है, तीन प्रोसेस है। एक आपका वन से टू है, वन से लेकर टू, एक टू से लेकर वन है, टू से लेकर वन है पी बी पाथ के थ्रू, और एक टू से लेकर वन है लेकिन सी पाथ के थ्रू। तो तीन प्रोसेस है। और कोई अगर बोले यहाँ पे साइकिल कितना नजर आ रहा है, दो साइकिल। एक आपका है one A to be one, ये रेड कलर वाला, ये एक हो गया। तो देखो one A to be one, ये मेरा साइकिल, ये पूरी तरह से रिवर्सिबल साइकिल है। लेकिन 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 और एक साइकिल मेरा है, कौन सा मैं ग्रीन कलर से दिखा देता हूं, जाएगा तो वन ए टू के थ्रू ही, लेकिन रिटर्न आएगा सी के थ्रू। अब देखो one A to C one, ये इनरिवर्सिबल हो गया, लेकिन इसमें मेरा एक जो सब प्रोसेस है, वन प्रोसेस, वो मेरा है रिवर्सिबल। दूसरा जो प्रोसेस है, सेकंड जो प्रोसेस है, सेकंड प्रोसेस वो मेरा इनरिवर्सिबल। और मैं आपको कहा था कि कोई भी साइकिल इनरिवर्सिबल हो जाएगा अगर उसमें से एक भी कोई साइकिल इनरिवर्सिबल हो गया तो। उस साइकिल रिवर्सिबल कब होगा, जब सारा का सारा प्रोसेस रिवर्सिबल होगा। सारा का सारा जब तक प्रोसेस रिवर्सिबल नहीं होगा तब तक वो मेरा साइक्लिक जो है साइकिल रिवर्सिबल नहीं होगा। तो देखो इस वाले का क्यों हुआ, क्योंकि इसमें ए आपका वन ए टू और to be one, to be one दोनों का दोनों रिवर्सिबल था, इसलिए साइकिल भी रिवर्सिबल हुआ। इस वाले केस में अगर मैं ग्रीन कलर से समझाऊं, इस वाले केस में इनरिवर्सिबल इसलिए है क्योंकि एक इसका प्रोसेस जो है ना वो इनरिवर्सिबल है। कौन सा, टू सी वन वाला। जाने वाला तो चलो रिवर्सिबल था, लेकिन एक इनरिवर्सिबल नहीं होता कि अगर आप सौ सच्चा इंसान है, एक बेईमान है उसमें से, है ना, या फिर आपने सौ दिन अच्छा काम किया, एक दिन आपने कोई गलत काम कर दिया है, सब बोलोगे मैंने सर सौ लोगों का जिंदगी सुधारा, एक का मर्डर किया, तो क्या ही होगा? नहीं, फिर भी आप मर्डर ही कहलाओगे, है ना, आप फिर भी मर्डर ही कहलाओगे, ठीक है। बी का इमेज सी नहीं डियर, बी का इमेज सी नहीं है। इसमें अंतर यह है कि डॉट वाला जो है ना इनरिवर्सिबल को दिखा रहा है। जब भी इनरिवर्सिबिलिटी को समझाएगा, मतलब जो रिटर्न नहीं आ सकता उसको इससे इससे दिखाया जाता है। और इसका मतलब यह है कि रिवर्सिबल है। ये जो दिखा रहा कि ए वाला प्रोसेस रिवर्सिबल है, ये आ भी सकता है जा भी सकता है, राइट। ये पूरा साइकिल रिवर्सिबल है, दोनों प्रोसेस भी रिवर्सिबल है तो साइकिल तो होगा ही। लेकिन ये इनरिवर्सिबल मतलब एक बार आप गए तो सी टू से लेकर सी तक गए, आप वन से लेकर सी के थ्रू टू तक आ नहीं सकते हो, समझ आए मेरी बात की नहीं? इसमें क्या है कि आप दो से सी की ओर आ सकते हो आराम से, जा नहीं सकते हो, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि इनरिवर्सिबल है। आगे तो आगे, वही बात है कि एक बार आपका एज बढ़ गया, एज घटेगा नहीं, आपने खाना खा लिया वो खाना निकलेगा नहीं, एक दिन बीत गया तो बीत गया, आप पढ़ लिए, ये टाइम गया, क्लास लाइव क्लास गया। अगर आप मान लो कई सारे बच्चे मान लो बोलेंगे इसका तैयारी अच्छा बाद में करेंगे, ये अगर चांस गया सो गया, अब लौट के नहीं आएगा, है ना, ये लौट के नहीं आएगा, वैसा एक कहानी है, ठीक है। हम्म, चलिए, तो इतना चीज आप समझ गए। अब वही वाला कहानी है, इसमें भी इससे पहले भी हम लोग जब बात किए थे आप लोग को मैं बताता है कहाँ कंडीशन रिवर्सिबल इरिवर्सिबल का, याद है? चलो मैं आपको समझाता हूँ कौन सा। जब मैं ले रहा था ना क्लोसियस इनइक्वलिटी का, तो उसमें रिवर्सिबल कंडीशन लिया था और इनरिवर्सिबल लिया था, और इनरिवर्सिबल वाले में एक को मैंने रिवर्सिबल माना था और एक को मैंने इनरिवर्सिबल इंजन मान के या प्रूव किया था, राइट। सेम कहानी यहाँ भी डिस्कस करेंगे, कनेक्टेड है डियर, कनेक्टेड है, बस आप चीजों को समझोगे ना तो मजा आएगा, तब आपको बोझ नहीं लगेगा। बड़ा बड़ा चीजें लिखा, लेकिन मैं आपको क्लास के बाद बता दूंगा क्या क्या याद रखना है, ये भी ध्यान रखना है, इसलिए लास्ट तक क्लास को बने रहना, आपको समझ आएगा। देखो डेरिवेशन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन जब तक समझोगे नहीं कैसे समझ आएगा। इनरिवर्सिबल के लिए डॉट लेते हैं, क्या साइकिल है, क्या प्रोसेस है, ये जब तक समझ नहीं आएगा तब तक पूरा समझोगे नहीं, है ना। चलिए, नहीं तो कितना ही रटोगे। चलिए फिर देखो यहाँ पे, तो रिवर्सिबल के केस अगर मैं लेता हूँ, क्योंकि एक साइकिल तो रिवर्सिबल है, कौन सा, ये वाला साइकिल, पहला वाला साइकिल, ये रेड वाला, ये तो रिवर्सिबल है। और रिवर्सिबल के लिए क्या जानता है, del Q by T equal to zero, बिल्कुल सर पता है मेरे को। और ये कौन सा साइकिल है, वही ये वाला one A to B one, ये रिवर्सिबल वाला है। इस केस में कौन सा प्रोसेस है, एक आपका वन ए टू और फिर टू बी वन, ये भी रिवर्सिबल, ये भी रिवर्सिबल, ठीक है। और चूंकि इज इक्वल टू जीरो होता है, क्योंकि रिवर्सिबल का कंडीशन है, तो अगर उधर कर देंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। तो ये अभी रिवर्सिबल का केस हम लोग लिए, ये जो साइकिल लिए किसके लिए लिए, रिवर्सिबल वाला साइकिल लिए, ये वाला रेड वाला। अब बात करते हैं इनरिवर्सिबल का, अब बात करते हैं ग्रीन वाला, जो कि हम लोग बात करेंगे इनरिवर्सिबल का। किसका, वन ए के थ्रू जा रहे हैं, एक तो रिवर्सिबल लेकिन दूसरा मेरा इनरिवर्सिबल प्रोसेस है, इसलिए साइकिल ही इनरिवर्सिबल हो गया। एक खराब इंसान के चक्कर में दूसरा अच्छा इंसान भी पिस गया इसमें, है ना। चलो, तो इनरिवर्सिबल और इनरिवर्सिबल का हम लोग पहले ही निकाल चुके हैं, del Q by T Clausius inequality क्या बोलता है, अगर इनरिवर्सिबल है तो हमेशा जीरो से कम, क्योंकि नेगेटिव आता है, क्यू टू जो होता है इनरिवर्सिबल का ज्यादा होता है, इसलिए नेगेटिव आ जाता था, इसलिए less than zero, less than zero, ठीक है। तो यहाँ पे भी दो प्रोसेस हम लोग लिखेंगे, कौन कौन सा, एक मेरा है वन ए टू, तो देखो one A two del Q by T, और फिर वन, टू सी वन के थ्रू, टू सी वन के थ्रू, लेकिन लेस देन जीरो करेंगे, क्योंकि ये अब, लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है, एक मेरा जो है ना ये पहला वाला रिवर्सिबल प्रोसेस है, ये वाला रिवर्सिबल है, लेकिन दूसरा वाला जो लिखा गया है two C one, two C one, ये मेरा है इनरिवर्सिबल प्रोसेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला चीज ध्यान रखना, क्यों, अभी आपको समझ में आ जाएगा। फिर देखो क्या करा गया, इस वाले चीज को मैं अभी अभी निकाला, अभी देखो, क्योंकि ये तो इसमें भी था ना, क्योंकि ये जाने वाला, घर से जाने वाला रास्ता वन आपका मान लो होम है, होम से लेकर ट्यूशन में जा रहे हैं ना, तो जाने का तो एक ही रास्ता, तो यहाँ पे भी देख सकते हो ये चीज कॉमन है, del Q by T one A two और del Q by T one A two, ये देखो आपस में कॉमन है ना, बिल्कुल सर कॉमन है।
और इसी को one A two equal to निकाले del Q by T two V one, निकाल चुके हैं ना, प्रूव कर चुके हैं, तो इसको मैं वैल्यू पुट कर दिया, क्या two V one, one A two की जगह में two V one minus value put कर दिया, बस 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 यही तो करा है, ये चीज वैल्यू पुट कर दिया। देखो टू बी वन आया, यहाँ पे टू सी वन आया। तो अब बात करें क्या टू बी वन का एंड टू सी वन, ये दोनों के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, एक नेगेटिव है पॉजिटिव है। अब इस नेगेटिव को हटाने के लिए क्या करेंगे, ये लेस देन के उधर धकेल देंगे, तो जब मैं इसको उधर ले गया तो ये बन गया मेरा क्या पॉजिटिव, लेकिन अभी भी लेस देन है। अब देखो ये क्या बता रहा है, लेस देन ग्रेटर देन क्या समझा रहा है, ये बोल रहा है कि डेल क्यू बाई टी जो हीट का चेंज हुआ विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर किसमें, टू सी वन में, टू सी वन में ये कम हुआ है than the del Q by T two B one reversible process, reversible process ये मेरे को बताया। अच्छा ये मेरे को बताया। अब यहां से क्या समझ आया, यहां से मेरे को ये समझ आया सर कि del Q by T in reversible process जो होगा, और हम लोग को पता है कि भाई डेल क्यू बाई टी के जगह में हम लोग को पता है कि क्या जानते हैं कि डेल क्यू बाई टी चूंकि रिवर्सिबल कंडीशन है तो रिवर्सिबल के लिए क्या लिखते हैं हमें, रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए सर डीएस लिखते हैं, लिखते हैं कि नहीं? तो क्या इसके जगह में अगर डीएस वैल्यू पुट कर दो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सर अभी हम लोग निकाले कि del Q by T equal to del Q by T equal to DS reversible के लिए, वही तो कंडीशन है कि del Q by T one two B और वन टू बी वन क्या, टू बी वन क्या रिवर्सिबल है, तो रिवर्सिबल के इसके जगह में मैं डीएस वैल्यू पुट कर देता हूं, तो डायरेक्ट इसके जगह में डीएस वैल्यू पुट कर दिया, कुछ नहीं करा, बस बस इसके जगह में, इसके जगह में डीएस वैल्यू पुट कर दिया, बाकी वही लेस देन है, और इसके जगह में क्या इनरिवर्सिबल, तो बस इनरिवर्सिबल लिख दिया गया। यानी क्या समझ आया कि del Q by T in reversible case में एंट्रोपी जो होता है चेंज इन एंट्रोपी से वैल्यू कम होता है, या फिर ऐसे बोल लो कि डेल क्यू बाई टी से बड़ा होता है चेंज इन वैल्यू मेरा एंट्रोपी का इन रिवर्सिबल के केस में, समझ गए। और चूंकि तो यहाँ पे दो कंडीशन फिर से आ गया कि कोई बोलेगा कि del Q by T reversible process, समझना अभी हम लोग प्रोसेस का बात कर रहे हैं, तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए आ जाता है सर डीएस, और del Q by T in reversible process के लिए क्या आ जाता है, तो सर आ जाता है लेस देन डीएस। ये दो मेरे को पता चला किसके बारे, प्रोसेस के लिए। और इससे पहले साइकिल के बारे में बात करते हैं क्या कि del Q by T for reversible cycle तो आ जाता था जीरो, और del Q by T for irreversible cycle तो जीरो से हमेशा क्या होता था, कम होता था। तो चार चीज पता चला, क्लोसेस इनइक्वलिटी का यूज करके चार चीज पता चला, del Q by T cycle के लिए दो, रिवर्सिबल इनरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए दो। क्लियर। अब यही सबको यहाँ पे लिख दिया गया, देखो रिवर्सिबल प्रोसेस डीएस, इनरिवर्सिबल के लिए कम, और ये दोनों को मिला दिया गया। और ये अगर यहाँ पे देख सकते हो आगे चलकर ना, ये पूरा चार्ट लिख दिया गया फॉर साइकिल और प्रोसेस। ये तो पूरा कंडीशन समझ गए होंगे, इसके बारे में तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि रिवर्सिबल साइकिल के लिए del Q by T zero, irreversible के लिए लेस देन, इम्पॉसिबल, ये कंडीशन अभी हम लोग बात किए थे। अभी हम लोग बात किए क्या क्या बारे में, अभी अब मैं थोड़ा और बताऊंगा। अभी हम लोग क्या बात की, चलो इसी में लिख देता हूं फॉर प्रोसेस के लिए, फॉर प्रोसेस के लिए कि डेल क्यू बाई टी आ जाएगा क्या, is equal to D S, किसके लिए, रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए। और डेल क्यू बाई टी आ जाएगा क्या मेरा, यहाँ पे आ जाएगा एंट्रोपी बड़ा हो जाता था, यहाँ पे हम लोग बात किए ना कि entropy is greter than, entropy is greter than, तो चूँकि मैं डीएस इधर लिख रहा हूँ तो ध्यान देना, डीएस इधर लिख रहा हूँ तो ग्रेटर देन है, ये किसके लिए हुआ, इनरिवर्सिबल के लिए, राइट, इनरिवर्सिबल के लिए। अभी लेस देन होगा कि नहीं, जीरो होगा कि नहीं, इसके लिए हम लोग अभी और कुछ समझेंगे, फिर अभी डिस्कस करेंगे। फिलहाल इतना सारा चीज जो है ना, ये वाला रेड को मैं जो घेर दिया, ये दोनों चीज क्लियर है आप लोग को, क्लियर हो गया यहाँ तक बताइए, ये दोनों चीज क्लियर, साइकिल और प्रोसेस समझ गए, डेल क्यू बाई टी। बस समझ लो कि ऑलमोस्ट आप लास्ट कगार में हो thermodynamics का, सेकंड लॉ भी खत्म खत्म, एंट्रोपी खत्म हो गए, सेकंड लॉ तो खत्म कर ही दिए एक तरह से, सेकंड लॉ में एंट्रोपी आता है, लेकिन स्टेटमेंट दोनों समझ गए, एंट्रोपी खत्म खत्म, यही मेन है। एंट्रोपी जनरेशन से सवाल आ सक, सक, आ सकता क्या सर, आ सकता है, इसलिए हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा, मैं एंट्रोपी जनरेशन में थोड़ा बहुत बता दूँगा, है ना। आ सकता, बन सकता, बिल्कुल बन सकता है, अभी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर है ना, बस वेरी नाइस। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे ये हो गया इनरिवर्सिबल का कंडीशन समझ गए, हाँ। अब बात करते हैं, ठीक है। अब देखो हम लोग पता है यहाँ पे देखो कितना अच्छा तरह से जा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप जा रहे हैं। अब ये हम लोग क्या समझे कि सर ये एंट्रोपी बढ़ा क्यों, अब हम लोग ये जानना चाहते हैं। अब हम लोग थोड़ा सा ना इंसान का नेचर होता है और थोड़ा अंदर घुसना। सर आपने कहा एंट्रोपी ग्रेटर देन है इन रिवर्सल के केस में, क्यों, क्यों सर होगा? क्योंकि इससे पहले जो हम लोग बताए थे del Q by T cycle के लिए, तो मैंने आपको कहा था ग्रेटर देन होता है, कि डेल क्यू बाई टी जो होता है वो लेस देन जीरो होता है, लेस देन जीरो होता है। किसके लिए? इन रिवर्सिबल के लिए। इसके लिए मैं पूरा आपको प्रूव करवाया था, याद है क्या बताया था कि Q2 जो होगा मेरा इन रिवर्सिबल वाला वो बड़ा होगा Q2, Q2 reversible से। इसीलिए जब देखे थे तो वो हमेशा बड़ा आता था, तो मेरा होता था क्या, इस तरह से फाइव माइनस टेन करते थे बड़ा वाला, क्योंकि हम लोग लिखते थे Q2 minus Q2 in reversible, तो बड़ा होता था, इसीलिए नेगेटिव आता था। लेकिन सर ये बड़ा किसके लिए हुआ, ये बड़ा किसके लिए हुआ? अच्छा डीएस से बड़ा हुआ, इसका मतलब क्या समझे, अगर डीएस इक्वल टू निकालना चाहेंगे तो डीएस में कुछ तो एक्स रहेगा और प्लस इसमें यहाँ पे कुछ जोड़ेंगे, प्लस इसमें हम लोग जोड़ेंगे। और डीएस इक्वल टू मेरे को ये भी बताया कि सर डीएस इक्वल टू क्या बताया, डेल क्यू बाई टी। तो अगर मैं बोलूँगा कि डीएस सर इक्वल टू है डेल क्यू बाई टी, तो ये तो हम लोग लिए रिवर्सिबल के लिए, समझना मेरी बात, लॉस ज्यादा होता है यस, लेकिन कौन सा लॉस अभी हम लोग उसके बारे में बात करेंगे कि DS equal to del Q by T reversible के लिए। लेकिन सर अब जब मैं डीएस इक्वल टू लिखना चाहूँगा इन रिवर्सिबल के लिए तो डेल क्यू बाई टी तो होगा, लेकिन इसमें कुछ भी और एक्स जोड़ना पड़ेगा क्योंकि इससे भी बड़ा है ना, डीएस मेरा डेल क्यू बाई टी से भी बड़ा है, समझ गए। ये नथिंग बट यही तो बात है कि del Q by T in reversible इससे भी क्या है, ये देख सकते हो ये बड़ा है कुछ, ये क्या ही बड़ा है, डीएस क्या बड़ा है, ये समझ आ रहा है। देखो यहाँ से फिर से मैं बता रहा हूँ कि ये मैं बोलूँगा कि del Q by T इनरिवर्सिबल के लिए बड़ा किससे बड़ा है, ये देखो डीएस है ना, इससे इनरिवर्सिबल बड़ा है डीएस, डीएस मेरा बड़ा है, तो डीएस में क्या है ऐसा, वही बात करना चाह रहे हैं यहाँ पे। देखो कि भाई ये जो मेरा बड़ा है चेंज एंट्रोपी, ये क्यों हो रहा, अब यहाँ पे समझना बहुत ही सिंपल सा चीज यहीं पे आता था क्या, एक अभी तक समझा आप लोग चेंज इन एंट्रोपी, अब आप समझोगे एंट्रोपी जनरेशन या फिर एंट्रोपी प्रोडक्शन। मतलब ऑटोमेटिक ना किसी सिस्टम में अगर इनरिवर्सिबिलिटी हो रहा है तो एंट्रोपी और पैदा हो जाता है। क्या समझे, फिर से समझो, अगर किसी सिस्टम में एंट्रोपी है और एंट्रोपी अगर मैं बोल दिया इनरिवर्सिबल केस है, क्या है, इनरिवर्सिबल प्रोसेस है, तो उसमें जो भी चेंज एंट्रोपी रहता है वो तो रहता ही रहता है, साथ ही साथ उसमें कुछ मेरा एंट्रोपी और जनरेट हो जाता है, न्यू एंट्रोपी, न्यू एंट्रोपी बन जाता है। अब यहाँ पे मैं एंट्रोपी को एक लाइन से एक समझाना चाहूँगा, ज्यादा नहीं, कि एंट्रोपी होता है रैंडमनेस ऑफ मॉलिक्यूल्स, रैंडमनेस। जैसे मैं समझे थे ना कि डीएस मेरा पॉजिटिव कब होगा, जब हीट ऐड करेंगे, हीट ऐड, क्योंकि होता है DS equal to del Q by T, तो अगर मेरा ये पॉजिटिव यानी हीट एडिशन किए तो एंट्रोपी बढ़ा। क्यों? क्योंकि सिस्टम के अंदर जो भी गैस पार्टिकल है अगर इसको गर्म कर दोगे ना तो ये गैस पार्टिकल ज्यादा मोशन करने लगेगा, गति करने लगेगा, आपस में टकराने लगेगा, आपस में टकराने लगा ना। और मैं क्या बोल रहा हूं कि एंट्रोपी इसको बोलते हैं, एंट्रोपी बोलते हैं randomness of gas, study of, study of randomness, randomness, study of randomness. तो किसी भी सिस्टम का जितना ज्यादा रैंडमनेस उतना ज्यादा उस सिस्टम का एंट्रोपी। अगर उसका रैंडमनेस ज्यादा है तो एंट्रोपी भी ज्यादा है। तो एंट्रोपी क्या होता है, एक तरह से रैंडमनेस को स्टडी करा जाता है। तो गैस, गैस, अगर इस गैस में हम लोग हीट एडिशन किए हैं तो ज्यादा मौसम का ज्यादा रैंडमनेस समझो। जैसा बोले बोलूँगा कि सर मैं पढ़ नहीं पाता, पता क्यों, मेरा लाइफ ना बहुत रैंडम है। क्यों? सुबह उठा सर मैं पढ़ना चाहूँगा तो ये दिक्कत है, शाम को पढ़ना चाहेंगे सर ये दिक्कत है, दिन में पढ़ना चाहे सर मेरा ड्यूटी है, बहुत रैंडम है सर। और अगर आपका रैंडमनेस है ना तो कोई भी काम अपना सटीक तरह से काम नहीं कर पाता, मतलब अच्छा से अच्छा काम भी बिगड़ जाएगा। और अगर आपका काम है ना, मतलब दिमाग पूरा रैंडमनेस नहीं है, भाग नहीं रहा चारों तरफ, वही बात है ना, ज्यादा भाग नहीं रहा दिमाग, बिल्कुल साथ काम पढ़ते हो ना तो कोई से हार्ड से हार्ड काम, इम्पॉसिबल से इम्पॉसिबल काम भी आपका बहुत अच्छी तरह से हो जाता है। इसलिए कई सारे बच्चे ना पढ़ने भी तेज होते हैं लेकिन बहुत टाइम तक वो सक्सेस नहीं हो पाते हैं। मैं उनको कभी भी वीक नहीं मानता और कभी ये नहीं मानता हूँ। रीजन होता है रैंडमनेस। अब सबकी लाइफ में सभी तरह का सिचुएशन चलता है, है ना, जरूरी नहीं है ना कि बच्चा पढ़ने में क्यों ना तेज हो, बस अब घर का कई सारा हालात होता है कि बच्चा पढ़ना तो चाहे लेकिन माहौल खराब है, मतलब घर का नहीं बात करो, माहौल अगल बगल पड़ोस का, या समटाइम घर में भी ऐसा सिचुएशन आ जाता है किसी के किसी वजह से। मैं सबके लिए नहीं बात कर रहा हूँ, किसी का पापा का बात करेंगे तबीयत खराब है, या फिर कुछ ऐसा करते हैं कि वो चीज सही नहीं रहता है, है ना, या फिर कोई भाई है, या फिर कोई ना कोई रीजन है, या पड़ोस है, या फिर कुछ भी ऐसा रीजन है, तो उस चीज को वो ना एनर्जी को सही अलग चीज में वेस्ट कर जाता है, वही रैंडमनेस है। अगर आपके पास ज्यादा रैंडमनेस, और रैंडमनेस होना कोई अच्छी बात नहीं है, पहली बात, it's a negative thing, it's a negative thing.
है ना। इट्स ए रेगुलेटिव, ये कोई अच्छी बात नहीं है, है ना, समझ गए। क्योंकि अगर आप मान लो इसी का बात करते हैं गैस का ही, गैस में आपने हीट ऐड करा, ज्यादा हीट दे दिया, एक लिमिट तक हर एक चीज सही होता है, है ना, हर चीज की आप दिमाग को ज्यादा चीज सोचो, लेकिन कुछ ज्यादा ही सोचने लगोगे वो भी खराब है। लेकिन ये भी नहीं कि सोचना भी नहीं है, जैसे सिस्टम में हीट नहीं देंगे तो वर्क डन कैसे करेगा, लेकिन बहुत ज्यादा भी हीट दे देंगे तो वेस्ट करेगा, है ना, समझ गए, वेस्ट होगा उस तरह से। रैंडमनेस बहुत ज्यादा भी होना बहुत सही बात नहीं है, लेकिन सोचना भी बंद कर दो तो भी वही गलत है, वही कहानी। तो यहाँ पे कहा गया कि चेंज, यहाँ पे जो डीएस बड़ा है ना, ये इसलिए बड़ा है क्योंकि देखो डेल क्यू बाई टी तो होता ही है, क्योंकि ये मैंने कहा ना कि डीएस मेरा बड़ा क्यों है, क्योंकि डेल क्यू इक्वल टू होता है DS equal to del Q by T plus इसमें कुछ आता है एक्स, यही एक्स होता है मेरा एंट्रोपी जनरेशन या एंट्रोपी प्रोडक्शन। अब बारी आता है सर क्यों ये हुआ, क्योंकि चूंकि हम लोग बात करें इनरिवर्सिबल का, तो जैसे यहाँ पे सुलभ शक्ति बोले थे ना, लॉस ज्यादा होता है, वही बात है, क्योंकि चूंकि इनरिवर्सिबल है, रियल लाइफ है, तो लॉसेस होता है, लॉस की वजह से यहाँ पे एंट्रोपी जनरेशन, वही बात है, कुछ हीट लॉस हुआ, कुछ हीट सिस्टम में आ गया, अनचाहे भी हीट आ गया जो नहीं आना था, सिस्टम का एंट्रोपी बढ़ गया, रैंडमनेस बढ़ गया, इसके वजह से देखने को मिलता है। इसीलिए डीएस हमेशा पॉजिटिव हो जाता है, क्योंकि आप बता रहे हैं क्यों ग्रेटर देन कहा गया, कहा यह गया क्योंकि ये पता है इसका वैल्यू जीरो भी हो सकता है, रिवर्सल केस में तो जीरो ही लिखते हैं। डेल क्यू बाई टी साइकिल के लिए बात किए थे ना कि साइकिल के लिए डेल क्यू बाई टी जो होता है फॉर रिवर्सिबल साइकिल जीरो, तो अगर मान लेते हैं रिवर्सिबल साइकिल है तो ये तो जीरो हो गया, लेकिन ये वैल्यू इनरिवर्सिबल अगर है होगा ही होगा, तो मतलब ये जो भी मान लो इसको ये हमेशा बड़ा ही रखेगा, जितना होना चाहिए था उससे बड़ा ही, समझ गए, ये चीज, ये घटना होता है। अब ये होता क्यों है, ये लिख दिया गया है ड्यू टू इनरिवर्सिबिलिटी। जैसे अगर मान लो आप लॉस को कितना रोकना भी चाहोगे, आप ऐसा ऐसा सिस्टम बना दिए कि सर मैं जाने ही नहीं दूंगा, लॉस करने ही नहीं दूंगा, कुछ भी कर लो भाई, आप फ्रिक्शन को तो रोक नहीं सकते हो, है ना, सिस्टम सिलेंडर चलता फ्रिक्शन होगा, कोई भी इंजन रहे वो भी नहीं, एयर का फ्रिक्शन को रोक सकते हो क्या? जैसे मैंने कहा था ना कि रिवर्सिबल करना है तो मैं सांस रोक के इधर आया और सांस रोक के इधर चल गया, और वही तुरंत सर ना काम हुआ ना आपका एनर्जी लॉस हुआ, कुछ नहीं हुआ, रिवर्सिबल बोलेंगे। भाई साहब जब मैं इधर गया इधर आया तो मेरे अगल बगल का जो एयर मॉलिक्यूल है वो तो टकराया, वो तो फ्रिक्शन हुआ, वो तो हीट जनरेट किया, वो क्या करोगे, वो क्या करोगे? तो कुछ भी कर लो, due to friction there is always, है ना, if there is no friction in the system due to the internal friction, तो अगर आपका फ्रिक्शन ना भी हो, इसलिए दिया गया if there is no friction, अगर फ्रिक्शन ना भी है, इंटरनल फ्रिक्शन सिस्टम में होता ही होता है, और इसके वजह से ये हमेशा पॉजिटिव, मतलब कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा आएगा तो इसको बड़ा कर देगा, पॉजिटिव कर देगा। That's why entropy generation is always positive, इसलिए एंट्रोपी, क्योंकि नेगेटिव हो ही नहीं सकता, इनरिवर्सिबिलिटी में ऐसा हो ही नहीं सकता कि रैंडमनेस ना आए, है ना, तो होगा ही नहीं, लॉस ही होगा, लॉस बना एंट्रोपी भी बढ़ाएगा रैंडमनेस, तो इसीलिए हमेशा पॉजिटिव होता है। चलिए अब देखो मैं आपको और एक चीज प्रूव करा दे रहा हूं, कौन सा प्रूव है आपको बता देना। देखो मैंने कहा था ना ये वाला कंडीशन समझना, ये वाला, इसको मैं सब हटाता हूं। मैंने ये कहा था ना सर सन में फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन होता है, बिल्कुल होता है, क्यों नहीं होगा, वहां भी पार्टिकल्स है, वो भी आपस में जो जल रहा सन हमेशा, है ना, जल रहा तो ऑब्वियसली बात है वहां भी कई सारा चीज होता है, है ना। आप कोई मेरे को बताना तो वहां पे एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रहा है, फिर एंडोथर्मिक, और उसमें आपका एक होता है फ्यूजन और एक होता है क्या हो रहा, थोड़ा मेरे को बताना तो। फ्यूजन या फ्यूजन हो रहा, चलो आप जब बोल ही रहे हो तो मेरे को बताओ क्या हो रहा। यस, नहीं एंडोथर्मिक क्या होता है डियर, यहाँ पे जैसे क्या होता है एक्सोथर्मिक, पहली बात समझो, एंडोथर्मिक होता है जो हीट को एब्जॉर्ब करता है, और एक्सोथर्मिक होता है जो हीट को पहली बात निकालता है। पहली बात तो ये है, है ना। क्या होता है एंडोथर्मिक, समझना, अगर मैं बात करूं यहाँ पे क्या कि एंडोथर्मिक, एक बच्चे यहाँ पे एंडोथर्मिक बोला, सन एंडोथर्मिक नहीं है, या कोई भी डिवाइस जो हीट निकाला है वो एंडोथर्मिक नहीं है। एंडोथर्मिक क्या है मैं आपको समझा रहा हूं। एंडोथर्मिक मतलब मान लो आपका हाथ जल रहा, समझना, आपका हाथ क्या हो रहा है, जल रहा है, आप बर्फ लिए लगा दिए, आपका हीट को ले लिया ना, तो वो हो गया एंडोथर्मिक, जो हीट को लेता है, समझ गए, जो हीट को लेता है, जो हीट प्रोड्यूस करता है ना बाहर, उसको बोलते हैं एक्सोथर्मिक। तो पहली बात तो एक्सोथर्मिक होता है सारे इंजन वगैरह, ठीक है, वो हीट को बाहर निकालता है, हीट लेता भी है लेकिन बाहर भी निकालता है, राइट, गर्म होता है, तो एक्सोथर्मिक क्या हो जाता है मेरा, एक्सोथर्मिक, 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 ठीक है, एक्सोथर्मिक। अब मैं बात आता है, मैंने कहा था सन के बारे में कि सन में फ्यूजन होता है या फ्यूजन होता है, है ना। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, fusion. Sir entropy is a property but entropy generation is not a property. Yes yes yes, अभी डिस्कस करेंगे, अभी डिस्कस करेंगे, अभी डिस्कस करेंगे, अभी डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। अभी पूरा कहानी नहीं समझाएं डियर, बस अभी जो मैं पूछ रहा हूँ वो, हाँ, fusion and endothermic, very nice. क्या होता है फ्यूजन एंड एंडोथर्मिक होता है, क्योंकि फ्यूजन क्या होता है, फ्यूजन क्या होता है, जब दो जॉइंट, दो मान लो कोई है, दो या दो से ज्यादा लाइटर एटम, वो आपस में क्या हो रहा है, मिलके कोई बड़ा एटम बना रहा है, तो उसको फ्यूजन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, फ्यूजन कहते हैं। और फ्यूजन क्या होता है, जो ब्रेकडाउन होके और एटम को बना रहा है, है ना, स्प्लिट हो रहा है। स्प्लिट जब होता है ना, स्प्लिट होता है तो हो जाता है फ्यूजन। क्या कोई मेरे को बताएगा कि फ्यूजन का कोई एग्जांपल मेरे को बताए, बहुत ही अच्छा एग्जांपल है एक, मैं जाना, इसका एग्जांपल मेरे को कोई बताएगा, इसका एग्जांपल इन दोनों का। Sir hydrogen molecule convert into helium, हाँ ठीक है, वो तो फ्यूजन आपने कहा दिया है ना, ठीक है, हाइड्रोजन से हीलियम बनना, CO2 बनना, इस तरह से कुछ भी आप बोल सकते हो, वाटर का बनना, है ना। आप ये बोलो कि फ्यूज, फ्यूजन का एग्जांपल मेरे को बता। यस, जैसे आप देखो न्यूक्लियर होता ना, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर एनर्जी, तो न्यूक्लियर एनर्जी में सेम ये चीज होता है। जैसे यूरेनियम क्या होता है, टूटता है, वो तीन एटम बनाता है, फिर वो फिर उससे और बनते जाता, बनते जाता, बनते जाता, बनते जाता, राइट, ये चीज देखने को मिलता है, है ना। वो एनर्जी हमेशा बनते रहता है। Yes, U two thirty five, yes uranium, yes. चलिए समझ गए यहां से चीजें, हाँ हाँ हाँ। तो अब देखो, अब आगे बढ़ते हैं, hydrogen bomb is a fusion reaction, yes. चलो अब बढ़ते हैं आगे डियर, अब बढ़ते हैं आगे। मैंने कहा, क्या कहा था कि रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस जो होता है वो क्या होता है, मेरा आइसेंट्रोपिक होता है, हमेशा होगा, क्योंकि जैसे मैं एडियाबैटिक बोला डेल क्यू जीरो और जीरो बटा समथिंग is zero, तो डीएस हो गया जीरो, तो S two minus S one zero, तो S two equal to S one, यानी आइसेंट्रोपिक यानी एंट्रोपी कांस्टेंट। तो मैं कहा था कि क्या मेरा, अगर किसी को मैं आइसेंट्रोपिक बोलूंगा तो क्या वो रिवर्सिबल एडियाबैटिक होगा, ये चेक करना चाह रहे हैं। देखो समझ लो इस चीज को, बस आपको जानना है फाइनल रिजल्ट ही, बट इंपॉर्टेंट है ये भी जानना कि भाई ये होता भी है या नहीं होता। देखो तो ऑल रिवर्सिबल एडियाबैटिक, अगर कोई रिवर्सिबल एडियाबैटिक होगा तब तो आइसेंट्रोपिक होगा, ये पक्का सही है। कंडीशन ये कि अगर घुमा दिया जाए, कोई आइसेंट्रोपिक है तो वो रिवर्सिबल एडियाबैटिक होगा या नहीं, क्वेश्चन मार्क है। देखो ओहो देखो, तो मैंने क्या करा ना कि मेरा सिलेंडर यहाँ पे लिया हूं, सिलेंडर लिया हूं, यहाँ मैं पिस्टन लिया हूं, कनेक्टिंग रॉड लिया हूं, और मैं क्या कर रहा हूं इस प्रोसेस के लिए मैं कुछ कंडीशन लिया हूं। कंडीशन ये लिया हूं कि इसके लिए मैं लिया हूं एक इनरिवर्सिबल एंड नॉन एडियाबैटिक। जैसे मैं क्या कर रहा हूं, जो हीट है, हीट, हीट मेरा यहां से रिजेक्ट कर रहा, बाहर जा रहा, हीट रिजेक्ट कर रहा, बाहर जा रहा। तो अगर हीट बाहर जा रहा तो एडियाबैटिक तो है नहीं, ये मेरा नॉन एडियाबैटिक है, है कि नहीं। एडियाबैटिक कब होता है, जब मैं हीट को जीरो ले लेता। मेरा बात समझना, अगर ना हीट आ रहा ना हीट जा रहा तो हो गया एडियाबैटिक। लेकिन अगर मैं बोल रहा हूं नॉन एडियाबैटिक यानी डायथर्मिक, यानी बेसिकली क्या है मेरा डायथर्मिक है, और डायथर्मिक मीन्स क्या आता है, हीट आ भी सकता है और हीट जा भी सकता है। फिलहाल मैं मान लिया हूं कि हीट बाहर जा रहा है, इंजन हीट कर रहा है, जनरेशन कर रहा है हीट का, और कुछ मेरा वर्क डन जा रहा है, कुछ मेरा हीट लॉस भी हो रहा है। क्लियर, ये मैं माना हूं। और प्रोसेस में क्या लिया, इनरिवर्सिबल, जो कि नेचुरल प्रोसेस होता है, कि नेचुरल जो भी प्रोसेस होता है वो तो इनरिवर्सिबल होता है, वो लौट के नहीं आता है। ये दो कंडीशन लेके और मैं अब क्या कर रहा हूं, देखना चाह रहा हूं। तो देखो सबसे पहले क्या ऑन, आ, मैंने जैसे कंडीशन को प्रूव करना है कि अगर मैं पहले मान लेता आइसेंट्रोपिक प्रोसेस तो क्या वो मेरा रिवर्सिबल एडियाबैटिक होगा या नहीं होगा। तो चलो मैंने क्या कहा आइसेंट्रोपिक, तो एंट्रोपी हम लोग क्या जानते हैं, चेंज एंट्रोपी को डेल क्यू बाई टी, और चूंकि आइसेंट्रोपिक किसके लिए, इनरिवर्सिबल के लिए, रिवर्सिबल एडियाबैटिक होगा कि नहीं, वो कंडीशन लिए है। तो मैं हम लोग को क्या पता है कि चेंज एंट्रोपी अभी हम लोग देखें del Q by T plus S generation, इनरिवर्सिबल क्या था कि कुछ मेरा डेल क्यू बाई टी होगा प्लस जनरेशन होगा एंट्रोपी का। All reversible process is isentropic, बिल्कुल सही है, लेकिन आइसेंट्रोपिक प्रोसेस मे और मे not be possible, बिल्कुल चंदन बिल्कुल करेक्ट है आपका डियर, बिल्कुल करेक्ट है, बस उसको मैं प्रूव कर रहा हूं कैसे। तो मैं बोला कि अभी चेंज एंट्रोपी मैंने कहा था, चेंज एंट्रोपी मैंने कहा था, चूंकि मैंने लिया है इनरिवर्सिबल प्रोसेस को मैं क्या माना हूं, इनरिवर्सिबल, और इनरिवर्सिबल के केस में मैंने कहा कि डेल क्यू बाई टी हो जाता बड़ा, और ये बड़ा क्या होता अगर मैं इक्वेट करना चाहूं तो, तो बड़ा सर एंट्रोपी में जो भी आता है डेल क्यू बाई टी होता है डीएस इक्वल टू प्लस यहाँ पे सर एंट्रोपी जनरेशन आता है, इसीलिए बड़ा लिखे थे। जैसे इसका वैल्यू अगर 10 है तो मैं बोल रहा हूं 10 से भी बड़ा, जैसे बोलूंगा डीएस मेरा 10 से बड़ा है, तो 10 से क्या बड़ा है, तो बोलेंगे सर डीएस इक्वल टू होता है, डीएस इक्वल टू होता है मेरा डेल क्यू बाई टी, तो डेल क्यू बाई टी जो है यही मेरा 10 है, मान लो ये मेरा 10 है, लेकिन 10 से बड़ा मतलब क्या, 10 से बड़ा कुछ तो होगा 11 12, तो यहाँ पे वो आ जाता है एंट्रोपी जनरेशन, तो वही सेम चीज लिया गया एंट्रोपी एस जनरेशन सिंपल, और ये मेरा हमेशा पॉजिटिव होता है, ये आपको पता है, मैं समझाया हूँ, लॉस होगा ही होगा, तो इनरिवर्सिबल के बजाय ये लॉस पॉजिटिव होगा ही, कुछ वैल्यू आएगा, मतलब ये लेस कभी ऐसा नहीं होगा कि जनरेशन नहीं होगा, लॉस नहीं होगा, होगा ही होगा, तो कुछ ना कुछ वैल्यू आएगा ही आएगा, बात उस तरह से है, कुछ वैल्यू आएगा यानी पॉजिटिव होगा, ठीक है। अब बात कर ले यहाँ पे क्या हम लोग क्या लिए थे, नॉन एडियाबेटिक, वो भी हीट मेरा रिजेक्ट करा रहे हैं, नॉन एडियाबेटिक मतलब हीट आ सकता है जा सकता है, वो भी हीट को मैं रिजेक्ट कर रहा हूँ, बाहर भेज रहा हूँ, तो जब हीट बाहर जा रहा तो ये मेरा हीट क्या होगा, लॉस करेगा नेगेटिव। अगर हीट मेरा नेगेटिव होगा तो कहीं ना कहीं इसका वैल्यू हम लोग मान लेते हैं 10 ले लिए, क्या ले लिया मैं, 10 ले लिया, कुछ भी ले सकता हूँ आप, 12 ले लो, 15 ले लो, 20 ले लो, मैं 10 लेके चला हूँ तो मैं 10 लिया हूँ, और चूंकि हीट रिजेक्शन है तो नेगेटिव, तो मैंने कहा था हीट रिजेक्शन तो नेगेटिव कर देगा एंट्रोपी चेंज, एंट्रोपी चेंज क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा वैल्यू, तो देखो नेगेटिव 10 आया, समझ गए। मैंने कहा था हीट एडिशन करेंगे ना तो पॉजिटिव हो जाएगा पूरा का पूरा वैल्यू, देखो ये देखो कहाँ गया मेरा, ये रहा पॉजिटिव तो पॉजिटिव वैल्यू, ये अगर मेरा रिजेक्ट कर रहा है हीट रिजेक्शन तो नेगेटिव वैल्यू आ गया एंट्रोपी, तो यहाँ पे नेगेटिव माइनस दस मान लिया अभी, अब मैं आपको समझाऊंगा क्यों। तो जब मैं यहाँ पे माइनस दस करा और सपोज ये मैं कर लिया हूं, क्या मैं सपोज कर लिया हूं, सपोज ये मैं कर लीजिए जनरेशन जो मेरा हो रहा ना वो 3 हो रहा, तो माइनस दस और प्लस तीन तो आ क्या गया माइनस सात, माइनस सात आया ना, बिल्कुल सर मेरा माइनस सात आया। और इनरिवर्सिबल का केस क्या था, DS is greater than del Q by T आ जाता है। अब, अब ये मैं पहला कंडीशन यहाँ पे आपको बोला था ये वाला चीज माइनस सात में अभी छोड़ दो पहला इक्वेशन लिख के, अभी समझो खाली। दूसरा इक्वेशन क्या लेता हूं, हो सकता है कि एंट्रोपी जनरेशन यहाँ भी मेरा 10 हो, क्या पता लॉस बहुत ज्यादा हो रहा क्योंकि कंडीशन क्या है इनरिवर्सिबल, इनरिवर्सिबल है, तो हो सकता है डीएस मेरा बहुत इनरिवर्सिबिलिटी है तो 10 आ रहा है, अभी भी मेरा डेल क्यू बाई टी 10 ही है लेकिन इनरिवर्सिबल इस बार 10 हो सकता, हो सकता 3 आए, 4 आए, 5 आए, 6 आए, 7 आए, 8 आए, 9 आए, 10 आए, इवन आपका 11 12 हजार कुछ भी आए। तो मैं बोल दिया कि 3 लिया, 4 लिया, 5 लिया, लेकिन एक 10 भी तो हो सकता है। और अगर ये 10 होता है तो ये भी 10 था और ये भी 10 था, और 10 माइनस 10 हो गया 0। कंडीशन हो सकता है कि नहीं, मतलब आप बोलेंगे सर लाखों में एक होगा, लेकिन हो तो सकता है, बात ये हो सकता है या नहीं हो सकता है, लाखों में एक होगा लेकिन दोनों भी बराबर हो सकता है, राइट। अगर दोनों बराबर हो गया, हो गया 0, और जीरो हो गया यानी S two minus S one equal to zero, यानी कि एंट्रोपी कांस्टेंट हो गया, यानी आइसेंट्रोपिक हो गया। जबकि कंडीशन क्या माने थे हम लोग, माने थे कंडीशन कि इनरिवर्सिबल और नॉन एडियाबेटिक, मतलब कि मेरा अगर नॉन एडियाबेटिक भी रहे और इनरिवर्सिबिलिटी भी रहे फिर भी आइसेंट्रोपिक हो सकता है, फिर भी आइसेंट्रोपिक। तो जरूरी नहीं है कि कोई मेरा आइसेंट्रोपिक रहेगा ना तो मेरा रिवर्सिबल ही होगा। देखो ये आइसेंट्रोपिक हम लोग प्रूव कर दिए, लेकिन क्या ये मेरा रिवर्सिबल एडियाबेटिक था? ये रिवर्सिबल ना होके मान लो इनरिवर्सिबल ले लिए थे, ये मेरा रिवर्सिबल नहीं था, इनरिवर्सिबल ले लिए, और ना ही एडियाबेटिक था, ये मेरा नॉन एडियाबेटिक, जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा। इसीलिए, इसीलिए कि all isentropic process is not need to be, या not need to be reversible adiabatic. जरूरी नहीं है कि अगर आइसेंट्रोपिक होया तो मेरा रिवर्सिबल ही होगा और एडियाबेटिक ही होगा, समझ गए? इसीलिए एडियाबेटिक। लेकिन, लेकिन, लेकिन अगर आप रिवर्सिबल एडियाबेटिक बोल दिए ना तो हंड्रेड परसेंट वो आइसेंट्रोपिक, क्यों? वो डेल क्यू बाई टी के वजह से, क्योंकि ये जीरो तो जीरो बटा समथिंग टी तो जीरो, तो ये मेरा डीएस ऑटोमेटिकली हो जाएगा, समझ गए? ये हो गया इसका प्रूफ। तो आपको बस ये बताना था, ये वाला पॉसिबल हो ही सकता नहीं भी, लेकिन ये वाला पक्का होगा हंड्रेड परसेंट हर बार। ये क्या चीज आपको समझ में आ गया? ये पहला लाइन और सबसे लास्ट वाला लाइन, तो एक बार आप लोग बोले यस सर समझ में आया। चलिए बताइए, फिर हम लोग एक थोड़ा सा प्रूफ देखेंगे और फिर आपका डायरेक्ट चलेंगे थ्योरी की ओर। चलिए यहां तक एक बार आप यस बोल दीजिए। दो घंटा के क्लास में मुझे लग रहा है आज आप लोग का पूरा एंट्रोपी भी खत्म कर दूंगा। Yes sir, yes sir, yes sir, okay okay dear, thank you, yes ठीक है, वेरी गुड। चलो तो आगे बढ़ता हूं मैं, आगे बढ़ता हूं मैं, बात करता हूं। देखो इसमें क्या समझाया गया है, इसमें यह समझाया गया है कि एंट्रोपी जनरेशन मेरा क्या है। एंट्रोपी जनरेशन देखो अभी तक, अभी तक आप जानते हैं कि ये मेरा चेंज इन एंट्रोपी है, दिस इज योर एंट्रोपी, ये जानते हैं। और एक आपको एंट्रोपी मिला, क्या मेरा एंट्रोपी जनरेशन मिला। इसके बारे में सर मुझे कुछ नहीं पता है, इसके बारे में सब पता है, एंट्रोपी के बारे में सब पता है। जैसे ये मेरा सिस्टम का प्रॉपर्टी है, मैं प्रूव कराना क्योंकि डी है तो सिस्टम का प्रॉपर्टी है। ये मेरा है पॉइंट फंक्शन, ये आपको पता है, ठीक है पता है, पॉइंट फंक्शन है। इसका एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन किया जा सकता है, एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन हो सकता है, लेकिन सर इसके बारे में तो कुछ नहीं पता, खाली ये पता पॉजिटिव होता है। इसका क्या हाल है, क्या ये मेरा पॉइंट फंक्शन है, क्या ये मेरा पाथ है, क्या है सर? चलो डिस्कस करता हूं मैं। देखो देखो as you know that irreversible के लिए वही डीएस मेरा बड़ा होता है, बड़ा मतलब क्या है कि चेंज एंट्रोपी मेरा del Q by T plus entropy generation. और ये भी मेरे को पता है कि ये दो रीजन, दो पता चीजें सर, ये मेरा हमेशा पॉजिटिव होगा और ये आता है इनरिवर्सिबिलिटी के चलते। अब, अब हम लोग चेक करना है, चेक ये करना है कि इनरिवर्सिबिलिटी के लिए, और अगर मैं अलग-अलग पाथ लेता हूं तो क्या इसका एंट्रोपी जनरेशन सेम होगा लाइक आपका एंट्रोपी, या एंट्रोपी जनरेशन अलग है एंट्रोपी से। एक एंट्रोपी एक एंट्रोपी जनरेशन है। अभी आपको समझ आएगा कि एंट्रोपी जो होता है पॉइंट फंक्शन होता है, लेकिन एंट्रोपी जनरेशन पाथ फंक्शन होता है। मतलब इसको लिखते हैं डीएस से, लेकिन इसको लिखते हैं डेल एस से। इस तरह लिखते हैं कि डीएस, देखना DS equal to del Q by T और प्लस कर देंगे क्या यहाँ पे डेल एस। समझो ये दोनों का दोनों एंट्रोपी है, ये भी एंट्रोपी है और ये भी एंट्रोपी है। ये बस है क्या एंट्रोपी, एंट्रोपी है जनरेशन, और ये क्या है मेरा एंट्रोपी है, ओनली एंट्रोपी। ये एंट्रोपी डी से लिख रहे हैं लेकिन इसको डेल से, डेल से लिखा जा रहा है। क्यों, वही चीज बताया जा रहा है। देखो मैं सिंपल क्या करा, कोई भी ग्राफ ले लिया, टी एस पी वी कुछ भी ग्राफ ले लो, एच एस कोई भी, कोई भी ले लो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। मैं इसमें फिर से दो प्रोसेस चलाया और जैसा देख के लग रहा है आपको सर ये दोनों का मेरा इनरिवर्सिबल है, क्यों, क्योंकि डॉटेड लाइन से दिखा रहे हैं, तो भी मेरा डॉटेड लाइन से दिखाया जा रहा है, तो this is your irreversible process, और ऊपर वाला भी क्या है मेरा इनरिवर्सिबल प्रोसेस है। क्लियर? बिल्कुल सर, दोनों का दोनों मेरा क्या है इनरिवर्सिबल प्रोसेस है। नाउ अब हम लोग बात कर रहे हैं दोनों का इनरिवर्सिबिलिटी चेक कर रहे हैं, ठीक ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं कि इनरिवर्सिबिलिटी, क्योंकि इनरिवर्सिबल है, इनरिवर्सिबल पाथ कौन सा लिए हम लोग, one A two, one A two is greater than irreversibility two B one, two B one, two B one से मैं इसको बढ़ा लिया हूं, ए वाले को बढ़ा लिया हूं, राइट। अच्छा, अब एंट्रोपी जनरेशन का अगर मैं बात करता हूं, अब मैं यहाँ पे क्यों मैं बोला हूं भाई, क्योंकि देखो ये अगर मैं बात करता हूं वन ए टू का, है ना, टू बी, हाँ मैंने बढ़ा लिया है, इनरिवर्सिबिलिटी मान लेते हुए ज्यादा बड़ा है मेरा पहला वाला का। अब देखो कहानी, जब मैं बात करता हूं एंट्रोपी जनरेशन का वन ए टू का, किसका, वन ए टू का एंट्रोपी जनरेशन, तो एंट्रोपी जनरेशन इसका भी इससे बड़ा होगा entropy generation two B one से, because more irreversibility more entropy generation, क्योंकि मोर इनरिवर्सिबिलिटी होगा, क्योंकि समझो ये जितना ज्यादा एंट्रोपी इनरिवर्सिबिलिटी है उतना ज्यादा वो क्या करेगा, उतना ज्यादा, मैं, मैंने क्या समझा, फिर से समझना प्लीज, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने ये पहला वाला जो प्रोसेस लिया ना इनरिवर्सिबल वाला, इसको मैं बोल दिया कि ज्यादा बड़ा है, अगर ज्यादा बड़ा है तो ज्यादा इनरिवर्सिबल है, ज्यादा इनरिवर्सिबल है तो एंट्रोपी जनरेशन इसका ज्यादा होगा ना। मैंने क्या कहा था, जो ज्यादा इनरिवर्सिबल होगा उसमें ज्यादा रैंडमनेस होगा, ज्यादा रैंडमनेस होगा तो ज्यादा एंट्रोपी जनरेशन होगा, तो ऑब्वियसली बात है वन ए टू का एंट्रोपी जनरेशन ज्यादा होगा। समझ आया? क्योंकि more irreversibility more entropy generation means entropy generation is a path function. किस पे डिपेंड कर रहा है? पाथ पे डिपेंड कर रहा। समझ गए? समझ गए कि नहीं? क्योंकि इसका अगर मैं बोला हूं इस वाले को बोला हूं कि इसका ज्यादा एंट्रोपी है तो ये मेरा पॉइंट पे डिपेंड नहीं कर रहा। ये पॉइंट तो स्टार्ट हो रहा था एक से और खत्म हो रहा था दो से, तो उस केस में तो दोनों सेम होना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे डीएस देखूंगा तो डीएस बोल देता हूं S2 माइनस S1, तो, तो पॉइंट पे डिपेंड कर रहा है। हाँ एज्यूम किए, एज्यूम किए, एजम्पशन लिए हैं, एज्यूम वो किए हैं। एंट्रोपी जनरेशन तो यू नो कि मेरा S2 और S1 में डिपेंड कर रहा, दिस इज माई S1 और दिस इज माई S2। जैसे अगर मैं इसको टीएस मान लेता तो ये रहा मेरा S1 और ये रहा मेरा S2। मेरा बात समझ रहे हो ये चीज, ये S1 S2 है, है ना। और अगर मैं बोल रहा हूं कि S2 में कुछ भी मेरा एंट्रोपी है, मान लेते हैं यहाँ पे मेरा 10 है और S2 के जगह में मेरा 50 है, तो S1 के में 10 है, S2 50 है। ये किसी के थ्रू जाए, चाहे मैं बात करूंगा किस पाथ के थ्रू, वन ए टू के थ्रू जाए तो ये एरिया, इतना एरिया कवर करेगा, या फिर मैंने येलो से दिखा देता हूं ये टू बी वन के थ्रू इसका, तो ये इतना एरिया कवर करेगा। कितना एरिया कवर करे ये डिपेंड करेगा S2 और S1 में ही, ये पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा। लेकिन मैं यहाँ पे क्या कंडीशन लिया था, जनरेशन देखना चाह रहा था कि अगर मैं बोला ये दोनों का दोनों इनरिवर्सिबल है, इसका एरिया इतना ज्यादा और मैं पहला वाला का ही बड़ा मान लिया, जबकि मानना चाहिए था मुझे ये वाला का, लेकिन मान लेते हैं कि वन टू का ही बड़ा है, तो चूंकि इनरिवर्सिबिलिटी ज्यादा है तो एंट्रोपी ज्यादा होगा क्योंकि ज्यादा रैंडमनेस है। अगर ज्यादा रैंडमनेस है तो देखो टू बी वन से ये बड़ा हो गया, यानी कि ये पाथ पे डिपेंड कर रहा है, ये बड़ा छोटा बोल सकता है, ये दोनों का एक नहीं हुआ, ये नहीं एंट्रोपी जैसा ये नहीं है, it means it's a path function. यानी क्या समझे कि एंट्रोपी is a point function, यानी सिस्टम का एंट्रोपी है, एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन है, इसको डी से लिख सकते हैं, लेकिन एंट्रोपी जनरेशन जब पाथ फंक्शन इसको डेल से लिखेंगे और ये मेरा एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन नहीं होगा। तो ये हो गया लास्ट इसका कहानी, सेम चीज लिएगा, that's why it's not exact differentiation. So entropy generation is shown by del S, और ये डेल एस जो है तो हम लोग इसीलिए लिखते हैं ds equal to del Q by T plus S generation, it's a path function is in exact differentiation. चलो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा जाता है, अब देखो कंडीशन पूरा बन गया कि एनी प्रोसेस के लिए, देखो अभी मैं एक का रिवर्सिबल प्रोसेस और रिवर्सिबल, रिवर्सिबल साइकिल और रिवर्सिबल प्रोसेस, साइकिल प्रोसेस की बात किए थे। अब यहाँ पे एनी प्रोसेस के लिए क्या लिखते हैं, del Q by T DS universe, ये यूनिवर्सल के लिए लिखते हैं, डेल एस, वही बात है, घुमा फिरा के बात की है, यूनिवर्स लिख दिए हैं कि टोटल यूनिवर्स का बात करते हैं। तो del Q by T DS कहा जाता है किसके लिए, रिवर्सिबल के लिए, और डीएस मेरा बड़ा किसके लिए होता है, इनरिवर्सिबल के लिए। और अगर कोई बोलेगा कि डीएस मेरा छोटा हो जाए, विच इज इम्पॉसिबल, क्योंकि यही कंडीशन, क्योंकि हमेशा मेरा ज्यादा एंट्रोपी जनरेशन ऑलवेज पॉजिटिव होगा। समझ गए? अब ये समझ आया ना कि क्यों ये मेरा छोटा नहीं होगा, इम्पॉसिबल, क्योंकि डीएस मेरा है ना del Q by T, del Q by T plus जो एस जनरेशन है ये हमेशा पॉजिटिव ही होगा, ये कभी इसको जाएगा मतलब ऑलवेज पॉजिटिव होगा, है ना, इसीलिए कभी भी नेगेटिव नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। ये हो गया इसका फाइनल कहानी। चलिए क्या यहां तक क्लियर है? So that we are going to the next chapter.
Sir crystal clear, okay thank you so much dear. देखो क्रिस्टल क्लियर हो गया ना। चलो एक काम करते हैं ना, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस इसको खत्म कर देते हैं। सर प्लीज रहने दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मुझे भी लगा रहने देते हैं।